हेलो बच्चों, very very good evening to all of you. तो कैसे हो आप लोग? बहुत अच्छे होंगे। तो बेटा आज आपके बीच बहुत ही बेहतरीन सा लेक्चर मैं आपके बीच लेके आया हूँ। किसमें लेके आया हूँ? तो महाभारत में लेके आया हूँ। महाभारत में बहुत ही बेहतरीन और खूबसूरत सा लेक्चर आपके बीच लाया गया है। तो आप सभी बच्चों का आपका अपना छोटा सा प्यारा सा यूट्यूब चैनल Sharda Classes हार्दिक हार्दिक अभिनंदन करता था, है और रहेगा। तो मेरे भाई जितने भी बच्चे उपस्थित हैं, बेटा आज आपको मैं महाभारत का सेट जो लाया हूँ, इस इस सेट का बेटा अजीबो गरीब कहानी है। इसका कहानी बेटा अजीबो गरीब कहानी है। वो अजीबो गरीब क्या कहानी है मैं आपको समझा देता हूँ। एक कहावत आप सुने होंगे, देखन में छोटन लागे घाव करे गंभीर। भाई देखन में छोटन लागे घाव करे गंभीर। तो आज मैं देखने में छोटा लगने वाले वैसे सभी चुनिंदा प्रश्नों को लाया हूं जो आपसे बहुत दूर कहीं छुपा हुआ रहता है और वहां न शिक्षकों का ध्यान जाता है और न ही आपका ध्यान जाता है, और वो केवल तब दर्शन देता है जब आप परीक्षा भवन में होते हैं। कहाँ होते हैं? केवल परीक्षा भवन में वैसे प्रश्न का दर्शन होता है, बाद बाकी वो आपसे बिल्कुल विलुप्त होता है। बिल्कुल वैसे ही सारे क्वेश्चंस का संगम बेटा पीसीएम में लाया गया है। Physics plus chemistry plus math का वैसे क्वेश्चंस को मैं लेके आया हूं जो कहीं ना कहीं बेटा छुपा होता है और अंत समय में ऐसा अटैक करता है, ऐसा अटैक करता है कि बड़े-बड़े सांप जितने जहरीले नहीं होते हैं उससे पावरफुल डंक ये मारता है और हमारे रिजल्ट को लेके एक ही बार बैठ जाता है और समझ में आता है कि ओहो खोदा पहाड़ निकली चुईया, यार छोटा-छोटा चीज था, इसको मैंने नज़रअंदाज कर दिया और परिणाम क्या देखने को मिला तो आप समझ ही गए होंगे। तो ऐसे क्वेश्चंस बेटा आज का ये सेट सभी बच्चे को मैं कहूंगा शुरू से लास्ट तक बेटा, शुरू से लास्ट तक सारे नए क्वेश्चंस है, बिल्कुल नए नए क्वेश्चंस है और वैसे क्वेश्चंस है जो कहीं ना कहीं हमारे नज़रों से बहुत दूर होता है और उसका दर्शन बेटा केवल कहाँ होता है तो एग्जामिनेशन सेंटर में होता है। लेकिन शारदा का वादा है कि सब चीज़ दर्शन आपको पहले करवा देगा, एग्जामिनेशन से पहले सब चीज़ आप दर्शन करके वहां जाएंगे, कुछ भी आपको नया नहीं नजर आने वाला है मेरे भाई। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बहुत ही प्यारा और खूबसूरत सा सेट आपके बीच लाया गया है बेटा। मैथमेटिक्स यानी सब विषयों का संगम है इसमें। मैथमेटिक्स है, केमिस्ट्री है, physics है, ये तीन चीज है। और ये बेटा कमिंग सून, मैं बार बार कह रहा हूं कमिंग सून में बेटा चल रहा है बायोलॉजी। बहुत जल्दी आपका बायोलॉजी एंट्री लेने वाला है, तो ये आपको ध्यान में रखना चाहिए। और भी नए बच्चे के लिए मैं कुछ जानकारी दे दूं कि बेटा लाइव क्लासेज जो हमारे हैं, जितने भी लाइव क्लासेज आपको प्रोवाइड करवाया जाता है, ये पर डे यानी डेली प्रोवाइड करवाया जाता है। सुबह सात बजे मेरे भाई केमिस्ट्री का क्लास होता है, साढ़े ग्यारह बजे आपको क्लास गणित का यानी मैथमेटिक्स का क्लास दिया जाता है और शाम सात बजे मेरे भाई आपको physics का क्लास प्रोवाइड करवाया जाता है। ये तीन क्लासेज आपको कंटिन्यू दोस्तों को शेयर कीजिए, जब तक मैं कुछ बता रहा हूं तब तक बेटा दोस्तों को शेयर करेंगे, सारे बच्चे बने रहेंगे। बहुत बेहतरीन सेट होने वाला है, बहुत बेहतरीन। अभी तक 90% क्वेश्चन बिल्कुल नया दिखने वाला है आपको। तो बेटा इन सभी का PDF हो गया और नोट्स हो गए, ये सारे हमारे Telegram चैनल से आपको प्राप्त होगा। आप हमारे Telegram चैनल पर जाइएगा, नाम है बेटा उसका Sharda Classes zero one. आप जैसे ही वहां जाइएगा तो आप जो भी डिमांड कीजिएगा उससे पहले वो आपसे पूछेगा, वो बेटा आपसे पूछेगा, आपको पूछने की आवश्यकता नहीं। वो पूछेगा कि भाई साहब आपको क्या चाहिए, आप जो चीज़ डालिएगा वो आपको फटाक से निकाल के दे देगा। आज सर पढ़ा रहे थे महाभारत, उन्होंने बताया था वैसे क्वेश्चन को बताओ जो एग्जामिनेशन में आता है, उससे पहले कोई नहीं दिखाता है, तो फटाक से निकाल के दे देगा। ये कहानी है हमारा Telegram चैनल का। और इसके बाद बेटा कमिंग सून में आपका पारा मेडिकल का बैच मैं बहुत जल्दी ला रहा हूं। पारा मेडिकल का सेकेंड बैच आपको लाया जा रहा है, डी फार्मा का भी सेकेंड बैच आपको लाया गया है, ठीक है। ये बहुत जल्दी दोनों बैच आपको लॉन्च होने वाले हैं। टेस्ट के लिए आप लोग रेडी रहेंगे, बिल्कुल टेस्ट बहुत जल्दी एंट्री लेगा। होली का समय बीत रहा है, होली के जस्ट बाद बेटा आपको टेस्ट का एंट्री लिया जाएगा। फटाफट सारे बच्चे रेडी रहेंगे और ये सारी सुविधाएं बेटा Sharda Classes आपको बिल्कुल फ्री में प्रोवाइड कर रहा है मेरे भाई, बिल्कुल फ्री में प्रोवाइड कर रहा है। और ये मत समझिएगा कि फ्री में दिया जा रहा है, ये बेटा रैंकर्स बैच का कहानी है, रैंकर्स बैच का कहानी है। आप लोग बिल्कुल एक्टिव रहेंगे। तो चलिए मेरे भाई शुरुआत करते हैं। शुरुआत दौर से ही धमाकेदार क्वेश्चन से शुरुआत करेंगे। और आज का पहला क्वेश्चन आपके पास बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन रखा गया है। जरा क्वेश्चन देखने से आपको समझ में आ गया होगा कि मैं क्या बताने वाला हूं। बेटा फर्स्ट क्वेश्चन आपके पास है, फटाफट आंसर देना शुरू कीजिएगा। क्या कहता है, सूरज का ताप मापा जाता है, सूरज का ताप मापा जाता है, किसमें मापा जाता है वही आपसे पूछा गया है। जल्दी जल्दी बताएंगे सारे बच्चे बेटा, दोस्तों को शेयर करेंगे। बहुत बेहतरीन लेक्चर है, मैं बार बार कहता हूं, बहुत खूबसूरत और बहुत बेहतरीन लेक्चर है। नए जो भी बच्चे हो वो बेटा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। फटाफट आगे बढ़ते हैं, चलिए स्टार्ट कीजिए, जल्दी जल्दी आंसर बताइएगा। क्या बात है सर, आप पढ़ाइए, बिल्कुल हो गया भाई, आगे बढ़ गए।
Hello sir, new student M Max Arpit Patel, नए बच्चे हैं बेटा। सर आज हमारा नाम कौर, हाँ मेरा नाम जरूर लीजिएगा। क्या है मिस्टर गेमर आरपी, आगे बढ़ा जाए मेरे भाई, आगे बढ़िए, फटाफट आगे बढ़ते हैं। आ क्या बात है, एकदम सही जवाब। यानी क्या होगा तो बेटा पायरोमीटर की मदद से सूर्य का लगभग तापमान जो होता है वो बेटा सूर्य के सतह का 6000 डिग्री सेल्सियस तापमान होता है। इतने डिग्री सेल्सियस आते हैं, लगभग अप्रोक्सीमेट तापमान आपको 6000 डिग्री सेल्सियस होता है। और ये इससे भी नहीं मापा जाता है, गैस थर्मोमीटर इसको मापा किससे जाता है, पायरोमीटर यानी उत्ताप मापी द्वारा मापा जाता है। इतने तापमान हमारे सूर्य, बिल्कुल मैंने लॉक कर दिया भाई, सी को लॉक कर दिया। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा। अगला क्वेश्चन है बेटा, बिल्डिंग में निम्न में से कौन सी गैस प्रयोग की जाती है? वेल्डिंग किया जाता है, लोहा वोहा टूट जाता है तो उसको वेल्डिंग करवा के बेटा जोड़ देते हैं, तो उसमें कौन सा गैस प्रयोग किया जाता है वही आपसे पूछा है। मीथेन गैस दिया हुआ है C H four, ethane gas दिया हुआ है सी टू एच सिक्स, ध्यान से समझिएगा, और अमीन दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है, अमाइन दिया हुआ है, और तीसरा आपको दिए गए हैं एसीटिलीन गैस। कौन सा गैस, तो एसीटिलीन गैस दिया गया है सी टू एच टू। जल्दी बताइएगा कौन सा गैस होगा। चार ऑप्शन आपके पास है। क्या बात है, एकदम बच्चे आज जॉली मूड में। सचिन डी की ओर जा रहा है, अनुज बेटा बी की ओर है, प्रवीण हाय सर, नए बच्चे अलका डी की ओर जा रही है। जल्दी जल्दी एकदम आग लगा देना है, लगता है बिल्कुल शारदा के बच्चे दिखने चाहिए। जल्दी जल्दी बताएंगे, सारे बच्चे बताएंगे बेटा। बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है, मैं बार बार कहता हूं, बहुत बेहतरीन क्वेश्चन का सेट लाया हूं। सारे क्वेश्चंस ऐसे हैं जो एग्जामिनेशन में दर्शन देंगे। तो बेटा डी को लॉक कर दो, एकदम लॉक कर दो। लॉक करने में कहीं कोताही नहीं कीजिए, बहुत कुछ आप लोग पढ़ चुके हैं, अब बेटा दिक्कत नहीं होगा। नए बच्चे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेंगे। फटाफट बढ़ते हैं, यहां तक आप लोग बने रहे इसके लिए thank you, धन्यवाद तो बनता है मेरे भाई। आगे बढ़ा जाए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, बहुत गजब गजब का क्वेश्चन है। एक स्वरित्र एक स्वरित्र द्विभुज का आवर्त काल दिया गया है, यानी बेटा आपको टाइम पीरियड दिया गया है। टाइम पीरियड कितने दिए गए हैं, जीरो पॉइंट। सब टाइप का क्वेश्चन होगा, मिसलिसियस क्वेश्चन होगा, तो उसकी आवृत्ति क्या होगी वही आपसे पूछा गया है, यानी उसका फ्रीक्वेंसी क्या होगा, उसके म्यू के मान क्या होंगे, वही आपसे पूछा गया है। फटाफट बताइएगा क्या होगा, जल्दी जल्दी बताइए, जल्दी जल्दी बताइएगा, सारे बच्चे बताएंगे। सर आप पहले जैसा नहीं पढ़ाते हैं, पहले आप फास्ट पढ़ाते थे, पर अब आप <laughs> चलिए आगे बढ़ा जाए, आगे बढ़ा जाए, जल्दी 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 आगे बढ़ते हैं, जल्दी जल्दी बढ़ेंगे आगे भाई, फटाफट बताएंगे।
आंसर बताइएगा भाई। पहले जैसे पढ़ाता था बिल्कुल वैसे ही पढ़ा रहा हूं मेरे भाई, नजरिया मत बदलो, नजरिया नहीं बदलो, मैं भी वही हूं, सब चीज वही है। बिल्कुल नए चुनिंदे क्वेश्चन है। चार ऑप्शन है बेटा, बीस हजार हर्ज है, दो सौ पच्चीस हर्ज है, दो सौ पचास है और पाँच हजार हर्ज है। कौन सा ऑप्शन है? वाह क्या बात है, एकदम सही बात। एफ बराबर क्या होगा? वन बाई टी होगा मेरे भाई, वन बाई टी। टी कितना दिया हुआ है? Zero point double zero four था, उड़ा दीजिए, तीन गो डेसिमल ऊपर आ जाएगा, चार से काट दीजिए दो सौ पचास आ जाएगा। कौन सा ऑप्शन होगा? ऑप्शन नंबर सी को सर लॉक कर दीजिए, बिल्कुल लॉक कर दिया मैंने। नए नए जो बच्चे हैं वो बेटा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, दोस्तों को शेयर कीजिए। बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है। यंग्स के गुणांक का मात्रक होता है बेटा, Young's double slit experiment class eleventh के physics में पढ़ना है और आप वहां पढ़े होंगे। वाई बराबर क्या होता है मेरे भाई? एम जी एल आ बट्टा pi R square del L होता है, होता है या नहीं होता है? ये कहानी आपने जरूर पढ़ा होगा। कहाँ पढ़ा होगा? यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट में आपको ये पढ़ाया गया होगा। जल्दी बताइएगा, जल्दी जल्दी बताएंगे। यंग्स के गुणांक का मात्रक होता है, यूनिट पूछा गया है बेटा। यंग्स के गुणांक, यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट में यंग्स मल्टीपल का यूनिट क्या होता है? न्यूटन प्रति वर्ग मीटर दिया हुआ है, प्रति वर्ग मीटर दिया हुआ था और यहाँ पर एक्स्ट्रा कुछ लिख दिया गया है। चलिए दूसरा दिया हुआ है न्यूटन, तीसरा दिया हुआ न्यूटन प्रति मीटर और चौथा दिया हुआ है इसमें से कोई नहीं। जल्दी जल्दी कौन सा ऑप्शन होगा? ए बी सी डी में, ए बी सी डी में बताइएगा। पहला दिया हुआ है न्यूटन प्रति वर्ग मीटर यानी न्यूटन मीटर स्क्वायर मेरे भाई, पहला दिया हुआ है न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, दूसरा न्यूटन मीटर है और तीसरा ये आपका न्यूटन दिया हुआ है और ये कहता है नन ऑफ this, इसमें से कोई नहीं। कौन सा ऑप्शन होगा? यूनिट पूछा जा रहा है। या क्या बात है, एकदम सही जवाब। कौन सा जवाब होगा? बिल्कुल न्यूटन पर मीटर स्क्वायर होगा। ये सब क्वेश्चन बेटा आते हैं आपको, मैं बार बार कहता हूं, देखिएगा कैसा कैसा क्वेश्चन है, अजीबो गरीब क्वेश्चन का संगम लाया हूं। दो समानांतर तारों में यदि धाराएं विपरीत दिशा में प्रवाहित हो तो उसमें क्या होगा बेटा? दो समानांतर तार है, ऐसे करके ता-, समानांतर तार है। अब बेटा क्या कर रहा है कि एक में करंट आपको ऊपर की ओर जा रहा है और दूसरा में करंट नीचे की ओर जा रहा है। पूछ रहा है कि इन दोनों के बीच जो फोर्स लगेगा, इस दोनों के बीच जो बल लगेगा वो आकर्षण बल लगेगा या विकर्षण बल लगेगा। सारे बच्चे जवाब देंगे बेटा। ये सब क्वेश्चन डायरेक्ट आपको Theory का कहाँ मिलता है? सीधा परीक्षा भवन में मिलता है। लेकिन मैं परीक्षा भवन से पहले सारे क्वेश्चंस आपको दिखाऊंगा। एक चीज ये जान लीजिए और दूसरा ये भी जान लीजिए कि अगर समानांतर तारों में एक ही दिशा में करंट अगर बहेगा तब दोनों में कौन सा बल लगेगा। मैं दोनों कॉन्सेप्ट आपको समझा देता हूं, फटाफट बताइएगा कौन सा ऑप्शन होगा।
आहा हा, सही बात है बेटा, जब विपरीत दिशाओं में जाएगा तो यहां पर रिपल्सन फोर्स लगेगा। कौन सा फोर्स लगेगा? यानी प्रतिकर्षण बल लगेगा। यहां पर बेटा प्रतिकर्षण लगेगा। कब? जब आपको दो समानांतर तारों में, दो पैरेलल वायर्स में करंट अपोजिट डायरेक्शन में जाएगा, विपरीत दिशाओं में, तो प्रतिकर्षण लगेगा। और जब आपको एक ही दिशाओं में दोनों जाएगा तो बेटा अट्रैक्शन लगेगा, यानी आकर्षण बल लगेगा। नो डाउट, यहां तक क्लियर है या नहीं है? सारे बच्चे बताएंगे बेटा, कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। चलिए सर एक को लॉक कर दीजिए, बिल्कुल एक को मैंने लॉक कर दिया। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन, देसी छोड़ा हंड्रेड के एस एन, क्या बात है भाई, नया नया ऐसा ऐसा नाम रखता है। अब देखिएगा क्या कहता है, जल पर बर्फ का टुकड़ा तैरता है। क्यों तैरता है बेटा? पानी के ऊपर बर्फ का टुकड़ा तैरता है, क्यों तैरता है वही आपसे पूछा गया है। बर्फ से जलवाष्प उठती है, बर्फ के भीतर भाप रहती है। तीसरा ऑप्शन है बर्फ का घनत्व जल से कम रहता है, यानी डेंसिटी जो होगा बर्फ का वो जल से कम होगा। और चौथा है बर्फ का घनत्व जल से अधिक रहता है, डेंसिटी जो आपके बर्फ का होगा वो जल से ज्यादा होगा। जल्दी बताइएगा, सारे बच्चे बताएंगे बेटा, एक एक क्वेश्चन। अभी तो शुरुआत किया हूं मैं, अभी शुरुआत किया हूं, देखिएगा सारे क्वेश्चंस आपको नए लाए हैं। और ये क्वेश्चन आपको तब तक पीछा नहीं छोड़ेगा जब तक आप परीक्षा भवन नहीं निकाल लेते हैं। वहां पर यही सब क्वेश्चन आपके दिमाग को झकझोर देगा और पश्चाताप होगा। लेकिन शारदा के बच्चे को ये नौबत मैं आने नहीं दूंगा। मैंने आपको वचन दिया है कि टोटल का टोटल क्वेश्चन आपको नजर से गुजार दूंगा, एक भी क्वेश्चन नया आपको एग्जामिनेशन में नहीं दिखाई देगा। फटाफट बताइएगा कौन सा ऑप्शन होगा। आह क्या बात है सर, लॉक कर दीजिए, एकदम मैंने लॉक कर दिया बेटा। डेंसिटी कम होगा, हल्का होगा, तब तो वो तैरेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहां तक आप लोग हमारे साथ बने रहे इसके लिए धन्यवाद। बेटा टेस्ट के लिए एक्टिव रहो सारे बच्चे, जितने भी बच्चे हैं सारे बच्चे से अनुरोध है, जितने भी बच्चे हैं सारे बच्चे हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ेंगे, सारे बच्चे हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से लिंक हो जाएंगे, क्योंकि टेस्ट का प्रोग्रामिंग मैं होली के भी दिन सेट करूंगा। फिर बाहर हो जाइएगा तो जुड़ना बेटा बहुत टफ होगा, और जब टेस्ट लूंगा तो कंटिन्यू टेस्ट चलेगा, याद रखिएगा, कोई चार्जेज नहीं, सब चीज फ्री में दिया जाएगा। तो कनेक्टिविटी जरूर बनाइएगा, जल्दी कनेक्टिविटी बनाइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास क्या दिया हुआ है देखिएगा, यदि दो आवेशों के बीच की दूरी आधी कर दी जाए तो उनके बीच लगने वाला बल क्या होगा। बेटा याद करो किसके नियम को, कूलम्स के नियम को याद करो। किसके नियम को? कूलम्स लॉ को याद करो। मैंने आपको पढ़ाया था कूलम्स लॉ में क्या पढ़ाया था, कूलम्स के नियम में आपको पढ़ाए थे कि फोर्स जो होता है वो आपको डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है वन बट्टा आर स्क्वायर के। अब क्या कर दिया गया है, आर को आधा कर दिया गया है मेरे भाई, तो क्या हो जाएगा, आर को आधा कीजिएगा तो आर बाई टू का होल स्क्वायर हो जाएगा। जैसे ही ये टू टू पर जाएगा तो फोर वन बट्टा आर स्क्वायर हो जाएगा, यानी फोर्स आपके कितने गुना, तो चार गुना एफ डैश आ जाएगा। कौन सा ऑप्शन होगा? डी को लॉक कीजिए सर, एकदम लॉक कर दिया मैंने। दोस्तों को शेयर कीजिए, मैं बार बार कहता हूं दोस्तों को शेयर कीजिए। नए नए बच्चे बेटा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं बार बार कहता हूं बहुत ही अनोखा ये ऑप्शन को, ये अवसर को अपने हाथों से जाने मत दीजिए, मैं बार बार कहता हूं। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा देखिएगा, कितना प्यारा सा क्वेश्चन है। क्या कहता है, किसी पिंड का भार जिस यंत्र से मापा जाता है उसका नाम क्या है। कोई भी बॉडी का बेटा भार मापना है, क्या मापना है? द्रव्यमान नहीं मापना है मेरे भाई, वेट को मापना है, वेट को मापना है। वेट यानी भार, जो आपका बल होता है उसको मापना है। तो किसी पिंड के भार को मापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है, वही यंत्र आपको पूछा गया है, उस यंत्र का नाम क्या होता है। जल्दी जल्दी बताइएगा। कमानीदार तुला, साधारण तुला, भौतिक तुला और रासायनिक तुला है। जल्दी जल्दी बताएंगे कौन सा ऑप्शन होगा। Sir I am new student, क्या बात है, देसी छोरा हंड्रेड के एम। बेटा नए नए जो बच्चे हैं वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और आप सभी का बात मैं सुनूंगा, लेकिन बेटा कम से कम बीस से पच्चीस क्वेश्चन करने के बाद, ठीक है, बीस से पच्चीस क्वेश्चन सारे बच्चे बेटा लाइक करते रहेंगे। लाइक बहुत कम दिखाई दे रहा है, लाइक बहुत कम दिखाई दे रहा है, सारे बच्चे लाइक करते रहेंगे। बहुत धमाकेदार सेट होने वाला है मेरे भाई, अभी तो शुरुआत किया हूं, अभी तो कहानी शुरू हुई है मेरे भाई। जल्दी जल्दी बताएंगे कौन सा ऑप्शन। क्या बात है, फंस गए चक्कर में, चक्कर में तो फंसना ही था, मैंने बोला था। आ, क्या बात है बिपिन, आगे बढ़ा जाए। हाँ जल्दी जल्दी आगे बढ़ेंगे। देखिए पड़ गए चक्कर में। व्हाट्सअप से कैसे जुड़े बेटा, नंबर मैंने दिया है, नंबर दिया हुआ है। व्हाट्सअप चैनल हमारे Telegram, आपको यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा व्हाट्सअप चैनल है, वहां पर जाइए, सारे डाटा आपको हमको चाहिए, यानी कुछ तो रहेगा तब तो मैं आपको जोड़ूंगा टेस्ट में। कैसे जोड़ूंगा सर? सी को लॉक कर दिया जाए, एक भी बच्चा सही नहीं। आ क्या बात है, कुंदन राजपूत और ऊपर में भी हमारे बच्चे हैं बेटा। कमानीदार तुला होता है, देख लीजिएगा। कई एक बार ये क्वेश्चन पूछा है, लगभग मैं देखा हूं तो सात आठ बार ये क्वेश्चन पूछे हुए हैं। आप अपने बुक को खोल के देखिएगा, सात आठ बार पूछा है। कहीं दर्शन नहीं मिलता है तो बिल्कुल दर्शन कीजिए ऐसे क्वेश्चन का। कमानीदार तुला, तो भार मापने के लिए किसी भी पिंड का भार बेटा कमानीदार तुला से मापा जाता है, याद रखिएगा। दोस्तों को शेयर कीजिए। एक आदमी के आवाज की आवृत्ति दिया हुआ है एक सौ पचास हर्ज, यानी आदमी जो बोलता है तो बेटा साउंड का जो मेजरमेंट होता है, ध्वनि का जो मापन होता है वो हर्ज में करते हैं, ये है। तथा लंबाई कितना दिया गया है तो दो मीटर, यानी आपका उसके तरंग का लंबाई जो दिया गया है आपका दो मीटर दिया हुआ है। कहता है यदि एक बच्चे की आवाज की तरंग लंबाई चार मीटर हो तो बच्चे के आवाज का आवृत्ति क्या होगा, वो आपसे पूछा गया है। तो बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है बेटा, म्यू बराबर क्या होता है तो म्यू बराबर एन बट्टा लेमडा होता है मेरे भाई। एन आपको कितना दिए गए हैं ऊपर वाले में तो 150 दिया गया है, और लेमडा कितना है तो दो मीटर, तो गुने दो कर दो, कितना आ गया तो 300 मीटर पर सेकेंड आ गया मेरे भाई, 300 मीटर पर सेकेंड आपका ये आ गया। अब बच्चा वाला का एन निकालना है तो एन बराबर क्या हो जाएगा, एन बराबर म्यू बट्टा हो जाएगा लेमडा। आपको म्यू कितना, स्पीड कितना लाए हैं तो 300 लाए हैं, और बच्चा के आवाज़ का तरंग दैर्ध्य जो दिया गया है उसका लंबाई क्या है तो चार है बेटा, इससे भाग दे दीजिए, कितना आ जाएगा 75 आ जाएगा। कौन सा ऑप्शन होगा, कौन सा ऑप्शन होगा? एकदम जो बच्चे डी की ओर गए होंगे बेटा सारे बच्चे सही होंगे। खा गए धोखा, मैंने देख रहा है, मैंने देखा, खा गए धोखा, बहुत धोखा खाएंगे मेरे बाद, आज के बाद नहीं खाएंगे, याद रखिएगा। अभी तो शुरुआत किया हूं, बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है, एक एक क्वेश्चन बेटा बेहतरीन है। कहीं एक बार ये भी क्वेश्चन पूछा है, देखिएगा ये क्वेश्चन तो अजूबा रिकॉर्ड बनाए हुए हैं, रिकॉर्ड बनाने वाला क्वेश्चन है, इसका नाम गिनीज बुक में जाना चाहिए। किसके लिए? polytechnic के लिए गिनीज बुक में जाना चाहिए। क्या कहता है, झील के पानी की सतह सतह बर्फ के रूप में जमने जा रही है। बेटा आपका ये झील है, ये आपका झील है, ठीक है। अब क्या कर रहा है कि इस झील का पानी का सतह जो है ना, ऊपर वाला सब बर्फ बन गया, यानी झील आपका पूरा क्या बन गया है, बर्फ बन गया है। मेरे भाई दोस्तों को शेयर कीजिए, मैं बार बार कहता हूं बेटा बहुत बेहतरीन सेट देने जा रहा हूं, बहुत ही बेहतरीन सेट है। ये पूरा बर्फ बन गया मेरे भाई, क्या बन गया, बर्फ बन गया। अब आपसे पूछा क्या जा रहा है, तो पूछ रहा है बेटा यहाँ जो पानी होगा, अंदर में जो पानी होगा, इस पानी का टेम्परेचर क्या होगा, जल्दी बताइए, सारे बच्चे बताएंगे। इसके सतह यानी अंदर वाले तल के पानी का टेम्परेचर क्या होगा, जीरो डिग्री सेल्सियस, चार डिग्री से कम, चार डिग्री से अधिक और चार डिग्री सेल्सियस। कौन ऑप्शन होगा, जल्दी बताइएगा। जी सर एकदम आपको एकदम मैं बता रहा हूं बेटा, बहुत ही आप देखते रहिए, केवल देखिए, मैं शुरुआत किया हूं अभी। जीरो डिग्री सेल्सियस है, कौन सा ऑप्शन होगा भाई, ऑप्शन तो बताओ। बी ऑप्शन, ए ऑप्शन, देखिए आप लोग फंस रहे हैं। विष्णु कुशवाहा डी की ओर है, कुंदन राजपूत ए की ओर जा रहा है, A B D, A B D, B option. देखिए सारे बच्चे फंस गए, हम जानते थे रिकॉर्ड बनाए हुए हैं लेकिन रिकॉर्ड आपको दिखाई नहीं देता है बेटा। चार डिग्री सेल्सियस होगा रे, चार डिग्री सेल्सियस, चार डिग्री सेल्सियस से नीचे टेम्परेचर बहुत कम जाता है पानी का, याद रखिएगा। मैंने आपको पढ़ाया है किसमें, थर्मोडायनेमिक्स में दिखाया है आपको। कौन सा ऑप्शन होगा, फोर डिग्री सेल्सियस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। आप देखिए क्या कहता है, प्रेरण द्वारा किसी अचालक को आवेशित नहीं किया जा सकता है। प्रेरण बेटा क्या होता है वो आपको समझाता हूं।
प्रेरण आपका क्या होता है? तो इंडक्शन प्रोसेस होता है, इंडक्शन प्रोसेस होता है। ये इंडक्शन से जब बेटा किसी वस्तु को चार्ज किया जाता है, इस इंडक्शन से किसी वस्तु को चार्ज कीजिएगा तो एक वस्तु पर बेटा पॉजिटिवली चार्ज आएगा, तो इससे जो वस्तु चार्ज होगा उस पर निगेटिवली चार्ज आएगा। इस पर जितना पॉजिटिव होगा दोनों की मात्राएं समान होगी, इस पर जितना धन आवेश होगा उतना ही मात्रा में बेटा इस पर क्या हो जाएगा, ऋण आवेश हो जाएगा। धन आवेश ऋण आवेश दोनों पर क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे। अब कहता है अचालक है बेटा, अचालक किसको कहा जाता है? इंसुलेटर को। कहता है कि इंसुलेटर को हम चार्ज ही नहीं कर सकते। क्यों नहीं चार्ज कर सकते हैं मेरे भाई, क्यों नहीं चार्ज कर सकते हैं? क्योंकि बेटा वस्तु वही चार्ज होते हैं जिसके पास मुक्त इलेक्ट्रॉन पाया जाता है। देखते हैं कितने बच्चे ने आंसर दिया है। देखिए भाई जल्दी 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 आ, जल्दी जल्दी आगे बढ़ा जाए, आगे बढ़ेंगे बेटा, जल्दी जल्दी आगे बढ़ेंगे। अरे अभी मैच देखने जाएगा, अभी मैच स्टार्ट कहाँ हुआ है, कल से ना है। चलो जल्दी, और आज से मैच है, मैच देखता है बेटा, पढ़ लो पढ़ लो, उसके बाद मैं देख लूंगा टाइमिंग का क्या हाल है। तो बेटा कौन सा ऑप्शन होगा? ए ऑप्शन आपके सही हो जाएंगे, ए ऑप्शन सही हो जाएंगे। मुक्त में मुक्त इलेक्ट्रॉन न के बराबर होता है, बिल्कुल नहीं के बराबर होगा तब जाके होगा। सर एक को लॉक कर दीजिए, मैंने लॉक कर दिया। दोस्तों को शेयर कीजिए बेटा, वो सब दिन चलेगा, ज़्यादा देर का क्लास नहीं है बेटा, एक घंटा प्लस तो जाएगा ही। चलिए स्टार्ट करता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास क्या है देखिएगा, बहुत गजब गजब क्वेश्चन है। अभी तान्य धागे के सहारे एक खोखले लोलक लटक रहा है। बेटा आपका क्या है, एक धागा है और यहाँ पर एक आपका पेंडुलम है, खोखला है, ठीक है, ये आपका लटक रहा है। कहता है उसके आधे भाग को पारे से भर दिया जाए, ये आपका ऐसा है, और दूसरा जो दिया गया है ये ऐसा है, लेकिन दूसरा वाला में क्या किए हैं, इसी का इसमें बेटा पारा को भर दिए हैं, मरकरी को भर दिए, आधा तक क्या किए हैं, पारा को भर दिए हैं, मरकरी को भर दिए हैं। तो कहता है भर दिया जाए तो उसका आवर्त काल क्या होगा, इसका टाइम पीरियड और इसका टाइम पीरियड, यानी टी वन और टी के बीच रिलेशन दिखाना है, टी और टी वन के बीच संबंध बताना है कि इसमें पारा जब भर दिया जाएगा तो इसके टाइम पीरियड में क्या परिवर्तन होगा। जल्दी जल्दी बताइएगा, हम नहीं देखते हैं, आगे बढ़ा जाए। बिल्कुल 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 बेटा, इसको देखिए, ये काम की चीज है। कहाँ तुम लोगों को किस चक्कर में पड़े हो भाई, वो सब चीज चलेगा, आगे बढ़ा जाए। लेकिन जो भी बच्चे छोड़ेंगे बेटा इस लेक्चर को जरूर देख लीजिएगा, बहुत बेहतरीन लेक्चर है, दोस्तों को शेयर करो। पढ़ने वाले बेटा पढ़ाई पे ध्यान देते हैं, कभी तेंदुलकर हमारे लिए किताब खोल के नहीं पढ़ा था, ठीक है, मैं उसके लिए पढ़ूंगा तो बिल्कुल सही बात है, जो मेरे लिए करेगा मैं उसके लिए करूंगा। जल्दी जल्दी दोस्तों को शेयर कीजिए, बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है क्लास। हाँ बिल्कुल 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 सही बात है। आगे बढ़ा जाए, कौन सा ऑप्शन होगा तो बेटा बढ़ जाएगा, क्या हो जाएगा, आवर्त काल बेटा बढ़ जाएगा, यानी टी डैश जो हो जाएंगे आपके वो आपको टी से ज़्यादा हो जाएगा, टी डैश आपका जो होगा वो टी से ज़्यादा हो जाएगा, नो डाउट। यहाँ तक समझ में आया कि नहीं आया? सारे बच्चे बताएंगे बेटा क्वेश्चन मज़ेदार है या नहीं है, सारे बच्चे बताएंगे। क्वेश्चन आपको इंटरेस्टिंग लग रहा है ना, बहुत बेहतरीन क्वेश्चन का सेट है। नए बच्चे बेटा चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और सारे बच्चे बेटा लाइक करते रहेंगे, सारे बच्चे लाइक करते रहेंगे। फटाफट फटाफट बढ़िएगा आगे। क्या कहता है, जब एक पत्थर के टुकड़े को ऊपर की ओर फेंका जाता है, बेटा एक पत्थर का टुकड़ा है, एक पत्थर का टुकड़ा है, इसको ऊपर की ओर फेंका जाता है। जब ऊपर फेंका जाता है तो उन्नीस दशमलव छः मीटर ऊपर ये जाता है। तो कहता है इतना ऊंचाई पर जाता है तो इसका प्रारंभिक वेग क्या होगा। तो अब मेरे भाई जब ये ऊपर जाएगा तो यहाँ पर भी आपका जीरो हो जाएगा। यू कुछ ना कुछ गति से इसको फेंका गया होगा, कुछ ना कुछ गति से फेंका गया होगा और इस पर बेटा लगेगा क्या, तो नीचे की ओर आपका जी लगेगा, नीचे की ओर जी लगेगा। पत्थर ऊपर जा रहा है, नीचे की ओर जी लगेगा। तो आपके पास डाटा क्या दिया है, तो बेटा डाटा आपको एच दिया हुआ है, भी दिया हुआ है, जी दिया हुआ है, यू दिया हुआ है। अब सभी डाटा को देख के न्यूटन के नियम को याद करेंगे मोशन वाला। तो क्या होगा भाई, वी स्क्वायर बराबर you square और माइनस में टू जी एच के बराबर हो जाएगा, जी एच के बराबर हो जाएगा। अब आपको भी तो जीरो है तो इसको जीरो डाल दीजिए, यहाँ पर आ गया U square minus two G H हो गया। अब आपको निकालना है you square ही, तो यू बराबर क्या हो जाएगा, रूट अंडर मेरे भाई टू, जी के जगह पर नाइन पॉइंट एट डाल दीजिए और इसके जगह पर मेरे भाई नाइनटीन पॉइंट सिक्स डाल दीजिए। अब गुना भाग कर दीजिएगा तो उन्नीस दशमलव छः आ गुने उन्नीस दशमलव छः आ जाएगा। बाहर करेंगे तो क्या आ जाएगा मेरे पास, तो नाइनटीन पॉइंट सिक्स आ जाएगा। भी का मान कितना आ गया, जल्दी जल्दी बताइए कौन सा ऑप्शन होगा, तो बी ऑप्शन बेटा सही ऑप्शन हो गया, नो डाउट बी ऑप्शन आपके बिल्कुल सही ऑप्शन थे 19.6। यहां तक समझ में आया कि नहीं आया, एक बार सारे बच्चे बताइएगा बेटा, जल्दी बताइए बेटा। बहुत बेहतरीन क्वेश्चन का सेट लाया हूं, बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है, एक एक क्वेश्चन बेटा बहुत इंटरेस्टिंग और अजूबा छुपा रुस्तम सब है जो आपको सीधा अटैक करता है कहाँ, परीक्षा भवन में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, 10 सेंटीमीटर, 10 सेंटीमीटर फोकस दूरी के उत्तल लेंस की क्षमता होगा। पावर पूछ रहा है बेटा, एफ दिया हुआ है तो पी बराबर वन बाई एफ होता है। एफ आपको कितने दिए गए हैं, 10 सेंटीमीटर। सेंटीमीटर को मीटर में बदलिए, सेंटीमीटर को इसको बेटा 100 से भाग दे दीजिएगा, मीटर में चेंज कर जाएगा। 100 आपके ऊपर चले जाएंगे, 100 बट्टा 10 हो जाएगा, काट दीजिएगा कितना आ जाएगा, 10 डायोप्टर आ जाएगा मेरे भाई। किसमें, तो पॉजिटिव में 10। बिहार वाले कर सकते हैं 110% विपुल बेटा, 110% एकदम कंटिन्यू कीजिए, सोचना नहीं है। हाँ वेरी इंटरेस्टिंग रीना खान, सारे बच्चे सर, हाँ न्यू स्टूडेंट देसी छोड़ा बेटा, जल्दी जल्दी नए जो भी बच्चे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। फटाफट आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास है, क्या कहता है, एक बल, एक बल दिया हुआ है, 1 किलोग्राम द्रव्यमान है और 1 मीटर पर सेकंड स्क्वायर बेटा इसका त्वरण दिया हुआ है। तो पूछ रहा है इस पर बल कितना होगा, तो फोर्स बराबर क्या होता है मेरे भाई, मास गुने एक्सेलरेशन हो जाता है। मास कितना दिया हुआ है, 1 केजी, और एक्सेलरेशन वन है तो कितना हो जाएगा? वन न्यूटन का ही दिखाई दे रहा है। जहां दिखाई दे रहा है वहां टिक करो। क्या बात है, एकदम ऐसे ही मारेंगे भाई, एकदम रुकना नहीं है, थमना नहीं है, ठहरना नहीं है, बिल्कुल आगे बढ़ते रहना है, लॉक करते जाना है। क्या कहता है? उगते तथा डूबते सूरज के लाल होने का कारण है। उगता हुआ सूरज और डूबता हुआ सूरज बेटा लाल दिखाई देता है। क्यों दिखाई देता है? कहता है बैगनी रंग का प्रकीर्णन यानी वायलेट कलर का प्रकीर्णन जो होगा स्कैटरिंग सबसे अधिक होता है। कहता है ब्लू कलर का जो स्कैटरिंग होगा प्रकीर्णन सबसे अधिक होगा। नीले और बैगनी दोनों रंग का प्रकीर्णन सबसे अधिक होगा। बताइए कि कौन सा ऑप्शन होगा? सारे बच्चे बताएंगे। नए जो भी बच्चे हैं, नए जो भी बच्चे हैं वो बेटा चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और सारे बच्चे बेटा लाइक करते रहेंगे। एक भी बच्चा ऐसा नहीं हो जो लाइक करने से वंचित रहेंगे, सारे बच्चे बेटा लाइक करते रहेंगे। कौन सा ऑप्शन होगा? जल्दी जल्दी ऑप्शन बताइए, मैं आपके ऑप्शन का इंतजार कर रहा हूं कि ऑप्शन आखिर होगा कौन सा। भाई जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, मैं आपका ऑप्शन जानना चाहता हूं कि ऑप्शन क्या होगा। आहा हा, सही बात है, सारे बच्चे गच्चा खा गए हमारे। सी ऑप्शन बेटा सही होगा, मैंने कहा था ना। इसमें देखिएगा बहुत फिफ्टी परसेंट आप लोग गलत कीजिएगा, मैं अभी देख रहा हूं ऑप्शन बहुत कम बच्चे, रेयरेस्ट ऑफ रेयर। अब कोई ना कोई तो सही जवाब देगा ही भाई डेढ़ सौ बच्चा में। क्या कहता है? मेंडलीफ के आवर्त सारणी में तत्वों का वर्गीकरण का आधार था। मेंडलीफ बेटा आवर्त सारणी को सजाया था, बिल्कुल सारे गामा पाधा निशा। मेंडलीफ का कौन सा रूल था? तो ऑक्टेव रूल था। ऑक्टेव रूल था, किस पर आधारित था? तो ये अष्टक का नियम जो था वो बेटा आपका म्यूजिकल नोट्स, भारतीय म्यूजिकल नोट्स, सारे गा मा पा धा नी सा, नी के बाद फिर सा आता है, इस पर आधारित था। लेकिन तत्वों को किसके आधार पर सजाया था वो आपको बताना है। यूपी वाले कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं भाई। नीरज मौर्य बेटा स्टार्ट कीजिए, बेटा स्टार्ट कीजिए, आप सभी के लिए लाया गया है, आप सभी के लिए लाया गया है, सभी बच्चे स्टार्ट कर सकते हैं। बहुत जल्दी, देर मत कीजिए, विलंब नहीं करना है, जल्दी स्टार्ट कर देना है, जल्दी जल्दी आगे बढ़ेंगे। कौन सा ऑप्शन होगा मेरे भाई? तो परमाणु द्रव्यमान, एकदम सही बात है। नील बोर को छोड़कर मोस्ले जब तक नहीं आया तब तक सारे के सारे वैज्ञानिक किसके आधार पर तत्वों को सजा रहे थे? तो एटॉमिक मास नंबर के आधार पर सजा रहे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा आपके पास है, क्या कहता है? ध्यान से देखिए, एसटीपी पर यानी स्टैंडर्ड टेम्परेचर प्रेशर क्या दिया हुआ है? मानक, मानक ताप एवं दाब, मानक ताप एवं दाब, स्टैंडर्ड टेम्परेचर एंड प्रेशर, ताप एवं दाब, यानी मानक ताप दाब में दाब कितना होता है? तो एक एटीएम हो जाता है मेरे भाई, और ताप कितना होता है? तो दो सौ तिहत्तर दशमलव एक पाँच केल्विन, इसको लगभग दो सौ तिहत्तर केल्विन लिखा जाता है। एसटीपी का मतलब यही होता है। अब आपसे पूछा गया है चौवालीस दशमलव आठ लीटर कार्बन डाइऑक्साइड में मोल का संख्या कितना होगा? तो बेटा एक मोल में एक मोल कार्बन डाइऑक्साइड लीजिएगा तो एक मोल कार्बन डाइऑक्साइड यानी CO2 जो होगा वो 22.4 लीटर के बराबर हो जाएगा। यानी 22.4 लीटर, 22.4 लीटर CO2 जो होगा उसमें CO2 के कितने मोल होंगे, तो एक मोल बेटा CO2 उसमें उपस्थित होगा। कितना दिया हुआ है, तो 44.8 लीटर CO2 जो होगा वो कितने मोल में होगा, तो बेटा दो मोल में हो जाएगा। बाईस दशमलव चार एक में तो चौवालीस दशमलव आठ कितना हो जाएगा, दो मोल। कौन सा ऑप्शन हो गया, तो बी ऑप्शन। एकदम फटाफट, बिल्कुल सर सेवन को झारखंड में एग्जाम है, हाँ इसीलिए तो कह रहा हूँ, इसीलिए तो कह रहा हूँ भाई, आप ही लोग के लिए तो शाम में बेटा physics को मॉर्निंग करके सिलेबस कंप्लीट करके और मैं तेजी से आपका क्वेश्चन करवा रहा हूँ। मुझे सब चीज़ पता है, बहुत सारे बच्चे हमारे पास है वहाँ के। क्या कहता है, जब कोई परमाणु एक इलेक्ट्रॉन खोता है, कोई परमाणु बेटा ए है और ये एक इलेक्ट्रॉन खोएगा तो इस पर क्या आएगा, खोएगा तो प्लस आएगा। जब ये दो इलेक्ट्रॉन खोएगा तो बेटा कितना आएगा, तो दो गो प्लस आएगा। यहाँ पर एगो इलेक्ट्रॉन खो रहा है, यहाँ पर दो गो इलेक्ट्रॉन खो रहा है। अब ये पांच गो इलेक्ट्रॉन यानी तीन गो इलेक्ट्रॉन अगर कोई खो देगा, तीन इलेक्ट्रॉन लूज करेगा तो ए पर तीन गो प्लस आएगा। यानी जब देगा तो प्लस आएगा और लेगा तो माइनस आएगा। बिल्कुल लेगा तो माइनस और देगा तो प्लस। सारे बच्चे बेटा लाइक कर देंगे, नए नए जो बच्चे हैं वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। कौन सा ऑप्शन हो जाएगा भाई, क्या करा, एक इलेक्ट्रॉन खोता है यानी देगा, सोडियम बेटा होता है एक इलेक्ट्रॉन दे देता है तो सोडियम पर एगो प्लस आ जाता है, एगो इलेक्ट्रॉन यहाँ से बाहर हो जाता है। एल्युमिनियम है बेटा तो एल्युमिनियम पर तीन गो प्लस होता है, क्यों? क्योंकि ये तीन गो इलेक्ट्रॉन देता है। वैसे ही मैग्नीशियम आपको दिया गया है, मैग्नीशियम पर बेटा दो गो प्लस लिखते हैं, काहे? काहे कि ये दो गो इलेक्ट्रॉन लूज करता है। वैसे ही बेटा एल्युमिनियम है, क्लोरीन है तो क्लोरीन एगो इलेक्ट्रॉन लेता है तो क्लोरीन पर एगो माइनस लिखा जाता है। क्या लिखा जाता है? सी एल माइनस लिखा जाता है। जब लेगा तो माइनस और देगा तो प्लस, जितना लेगा, जैसे मान लीजिए यहाँ पर दो प्लस है तो इसको बेटा एम जी टू प्लस को ऐसे भी लिखा जाता है, एम जी टू प्लस को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, एम जी पर दो गो प्लस प्लस डाल दीजिएगा, इसका मतलब दो गो प्लस हो जाता है। समझ में आया कि नहीं आया, जल्दी जल्दी बताइएगा। हमारे कट्टर आजाद साहब भी आ गए, तो सारे बच्चे बेटा बने रहेंगे, दोस्तों को शेयर करेंगे, नए नए बच्चे बेटा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और सारे बच्चे बेटा लाइक करते रहेंगे। बहुत बेहतरीन सेट है, बिल्कुल नए नए क्वेश्चन का अंबार लगाया हुआ हूं। क्या कहता है, क्लोरीन गैस है, ये सारे क्वेश्चंस आपको केवल परीक्षा में दिखाई देता है, पहले नहीं दिखाई देता है। तो क्लोरीन गैस क्या है वही पूछा गया है। विरंजक है, अवकारक है, रिड्यूसिंग एजेंट है, ऑक्सीकारक है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। अब कहता है ऑक्सीकारक और विरंजक दोनों का काम करता है। तो बेटा क्लोरीन का ऑक्सीडेशन स्टेट जानते हो कि ब्लीचिंग पाउडर आता है, क्लोरीन पाया जाता है, तो विरंजक का भी काम करेगा। दाग उग लग जाता है तो छुड़ाने में ब्लीचिंग पाउडर का इस्तेमाल हम लोग करते हैं। तो क्लोरीन का oxidation state minus one, plus one, plus two, plus two कहते हैं, प्लस थ्री, प्लस फाइव और प्लस सेवन भी होता है। यानी ये देगा भी और लेगा भी। तो यहाँ पर बेटा ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का काम तो करेगा ही, तो दोनों का काम करेगा। कौन सा ऑप्शन होगा जल्दी बताइएगा।
सारे बच्चे बताएंगे बेटा किसका काम करेगा, तो ऑक्सीकारक का भी काम करेगा और आपको विरंजक का भी काम करेगा, दोनों का काम करेगा, दोनों का काम करेगा। वेरी इंपॉर्टेंट चैप्टर कौन है बेटा, एकदम आगे बढ़ेंगे, सारे वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवा रहा हूं, बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवा रहा हूं। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा क्या कहता है, किसी घन का संपूर्ण पृष्ठ 12 वर्ग मीटर स्क्वायर है। बहुत छोटे छोटे क्वेश्चन होते हैं। तो घन का संपूर्ण वर्ग क्या होगा बेटा, सिक्स एल स्क्वायर कितना दिया हुआ है 12। आपसे पूछ क्या रहा है, तो उसका कोर का लंबाई यानी एल पूछ रहा है कि क्या होगा, तो एल बराबर क्या होगा, एल स्क्वायर हो जाएगा मेरे भाई बारह बट्टा छः, कट के कितना आ गया टू, तो एल बराबर क्या हो गया रूट अंडर टू। कौन सा ऑप्शन हो जाएगा भाई, फटाफट टिक करो, कौन सा ऑप्शन, तो ए ऑप्शन आपके बिल्कुल सही हो जाएंगे, ए ऑप्शन आपके बिल्कुल सही हो जाएंगे। सारे बच्चे सर जिसका सही हो रहा है नाम रखिए सर, क्या नाम रखिए बिल्कुल आपका। चलिए आगे बढ़ा जाए, आगे बढ़ा जाए। Telegram चैनल बेटा Sharda Classes है। अब बताइए सारे बच्चे एक बार बताएंगे कि बेटा आप लोग को समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। बहुत बेहतरीन क्वेश्चन का सेट लाया हूं, एक से एक बेटा ऐसे क्वेश्चंस लेके आया हूं आपके बीच, वो केवल परीक्षा में आता है। लोग उसको नज़रअंदाज कर देते हैं, आप भी नज़रअंदाज कर देते हैं। क्यों कर देते हैं? क्योंकि आपको देखने से लगता है कि बहुत आसान है, काम तो चल ही जाएगा, ठीक है। तो देखन में छोटन लागे घाव करे गंभीर, कभी कभी हाथी को एक चींटी भी परास्त कर देता है जब उसके सूर में चला जाता है, ठीक है। तो ये बहुत ज़रूरी है कि सभी चीज़ों पर फोकस रखना है, तब आप बेटा रैंकर बन सकते हैं। रैंकर बनना है और मेरा तो उद्देश्य वही है, रैंकर ही बनाने का मैं हमेशा काम किया हूं और हमेशा करते रहता हूं। यस सर समझ में आ रहा है, बिल्कुल आएगा, सारे बच्चे को आएगा। चलिए क्या कहता है, कितने अंश का कोण अपने संपूरक कोण का दुगुना होता है, कितने अंश का कोण अपने संपूरक कोण का। तो बेटा कोई कोण मान लेता हूं एक्स, ठीक है, कोई कोण मान लेता हूं एक्स, इसका संपूरक कितना हो जाएगा, तो 180 डिग्री माइनस एक्स हो जाएगा। पूरक होता तो 90 में से घटा देते। अब पूछ रहा है कितने डिग्री का, तो इसका दुगुना हो गया, यानी अपने कोण जो है ये संपूरक का दुगुना है, तो संपूरक को दो से गुना कर दिए। अब बेटा ये एक्स हो गया, माइनस टू एक्स को इधर लाइएगा तो प्लस टू एक्स, और एक सौ अस्सी गुने दो यानी कितना हो जाएगा 360 आ जाएगा, यानी एक्स बराबर क्या हो गया तो 360 डिग्री और बेटा 3 हो गया। ये सब क्वेश्चन दिखाई देता है नहीं देता है, कहाँ देता है, सीधा परीक्षा में दिखाई देता है, मैंने कई एक बार देखा है। तो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, तो ऑप्शन बेटा आपका कितना आ जाएगा, देखिए कोई दिक्कत नहीं है बेटा, दोस्तों को शेयर कीजिए, बच्चे जरूर आएंगे, ऐसे नहीं है कि बच्चे नहीं आएंगे, बहुत सारे बच्चे हैं। क्या कहता है, दो समरूप त्रिभुजों की ऊंचाई दिया हुआ है, 5 और 7 दिया हुआ है। अब बेटा उनका क्षेत्रफल है, तो आइडिया मान लीजिए ए वन बट्टा ए टू क्या हो जाएगा मेरे भाई, तो होल स्क्वायर हो जाएगा उसके, यानी पाँच बट्टा सात का क्या हो जाएगा, जब आपका समरूप होता है तो पच्चीस बटा क्या हो जाएगा, उनचास हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन आ जाएगा, फटाफट देखिएगा। यही सब क्वेश्चन बेटा बार बार 8-10 क्वेश्चन, यानी 30 से 35% क्वेश्चन बिल्कुल डल टाइप के क्वेश्चन होते हैं जो आपको दिमाग सनका के रख देगा और सोचिएगा ये सब भी पूछता है, हमने तो ये सब पढ़ा ही नहीं। तो ऐसे क्वेश्चंस आपको बिल्कुल बिट नहीं होने चाहिए।
बिल्कुल छूटना नहीं चाहिए। उसके दृष्टिकोण से मैं एक एक चीज़ सोच समझ के लाया हूँ। एक वर्ग का विकर्ण है बेटा, यह आपके पास वर्ग दिया गया है, इसका विकर्ण आपको दिया गया है कितना, तो 54 रूट टू दिया गया है। यह आपके ए बी सी डी मान लीजिए कि वर्ग है, ध्यान से देखिएगा, ये बेटा ए है, ये है, तो ये आपका क्या आता है, रूट टू ए आ जाता है। तो रूट टू ए बराबर कितना हो गया, तो चौवन रूट टू हो गया। पाइथागोरस लगा दीजिएगा, रूट टू कट गया, ए बराबर कितना आ गया, तो 54 आ गया। ए बराबर कितना आया, तो 54 आया। सारे बच्चे बेटा दोस्तों को शेयर करते रहेंगे, सारे बच्चे लाइक करते रहेंगे, और नए नए जो बच्चे हैं वो बेटा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास क्या है, तो बेटा थीटा बराबर 45 दिया है, कॉस टू थीटा का मान पूछ रहा है। तो कॉस टू और थीटा बराबर 45 है, यानी बेटा कितना हो गया, तो कॉस 90 डिग्री हो गया। और कॉस 90 डिग्री का मान क्या होता है मेरे भाई, जीरो होता है। फटाफट सी ऑप्शन एकदम जवाब देते रहिए, मैं आप लोगों का भी देख रहा हूं, लेकिन बेटा सॉल्यूशन बताना जरूरी है, बहुत जरूरी है, क्योंकि PDF दूंगा तो खाली पेज दूंगा, गिफ्ट भेजूंगा, डब्बा रहेगा और उसमें कुछ रहेगा ही नहीं अंदर में, तो आप लोग भी क्या सोचिएगा सर ने क्या दे दिया है, समझ में नहीं आ रहा है। ठीक है, तो उसमें बेटा भरा पड़ा सब चीज़ रहेगा, पकवान, तो मज़ा आएगा, बिल्कुल मज़ा आएगा, और सब दिन मज़ा आते रहेगा, तो ऐसा होना चाहिए। चलिए आ, चलिए आगे बढ़ा जाए, आगे बढ़ा जाए। सर यूपी के लिए 100% मैक्स अर्पित पटेल 100% है बेटा, जल्दी ज्वाइन कीजिए। नए नए जो बच्चे हैं विलंब ना करें मेरे भाई, विलंब नहीं करें, बिल्कुल नहीं करना है। प्रीति शर्मा, सारे बच्चे विलंब नहीं करेंगे। मैक्स अर्पित पटेल ज्वाइन कीजिए बेटा, जल्दी ज्वाइन कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, एक रेडियो नौ सौ बहत्तर रुपया में बेचा जाता है तो आठ परसेंट का लाभ होता है। तो मान लो बेटा ये एक्स में खरीदा गया था, आठ परसेंट लाभ कर दिया, कितना आठ परसेंट लाभ किया तो नौ सौ बहत्तर में बेच दिया गया, यानी क्या हो गया, तो एक सौ आठ एक्स हो गया, अब बराबर सौ से इधर नौ सौ बहत्तर इधर हो गया। अब मेरे भाई यहाँ पर काट दीजिएगा, नौ सौ बहत्तर है गुने सौ आ गया। अब यहाँ से एक्स निकालिए कि इसका क्रय मूल्य कितना होगा, तो नौ सौ बहत्तर और गुने एक सौ, अब बट्टा कितना है एक सौ आठ, इसको काट दीजिएगा बेटा नौ बार में कट जाएगा, यानी नौ सौ रुपया में इसको खरीदा गया होगा। कितना में, तो नौ सौ में खरीदा गया होगा। अब कहता है सात सौ बिरानवे में बेचा, तो हानि हो गया, कितना का हानि हो गया मेरे भाई, तो नौ सौ बहत्तर रुपया में खरीदा, सात सौ बिरानवे में बेच दिया, तो उसको हानि कितना हो गया जीरो, और आपको इतना आ गया जीरो, और उसके बाद कितना है तो सत्रह में से नौ गया, नौ आठ सत्रह हो गया। अब बेटा यहाँ पर एक हो गया, एक सौ अस्सी रुपया का हानि हो गया। कितना हानि प्रतिशत पूछ रहा है, तो हानि प्रतिशत कितना हो गया उसको, तो एक सौ अस्सी और बट्टा नौ सौ और गुने बेटा एक सौ हो गया, यानी दो दो कट गया, नौ दूनी अठारह, बीस परसेंट का उसको नुकसान हुआ। कितना परसेंट का, बीस परसेंट का बेटा वो नुकसान करके बेचा है। बीस परसेंट का क्या किया है, नुकसान किया है, तब जाके बीस परसेंट तो दिया हुआ है, ये नहीं है भाई। नौ सौ बहत्तर था, अच्छा यहाँ पर मैंने क्या किया, आठ नौ नौ अट्ठे बहत्तर, ठीक है, नौ सौ रुपया ठीक है, और यहाँ नौ सौ बहत्तर में सात सौ बिरानवे में बेचा है, तो यहाँ पर जीरो ठीक है, सत्रह में से नौ गया आठ हो गया, और ये बेटा यहाँ पर आठ में से गया एक सौ अस्सी, ठीक है, एक सौ अस्सी बटा नौ सौ, ठीक है, गुने ये नौ दूनी अठारह, बीस परसेंट तो दिखाई दे रहा है। कौन सा ऑप्शन होगा भाई? ऐसा करो इसको दस परसेंट नहीं होगा, यहाँ पर ई करके ऑप्शन ट्वेंटी परसेंट डाल दीजिएगा, ट्वेंटी परसेंट डाल दीजिएगा। वैसे बारह परसेंट नौ सौ बहत्तर दिया हुआ था, आठ परसेंट लाभ किया, एक सौ आठ, आठ नमा बहत्तर नौ, ठीक है, यहाँ तक तो बिल्कुल सही है। नौ सौ रुपया में ये खरीदा और उसके बाद बेचा कितना में, यदि उसे नौ सौ सात सौ बिरानवे में बेचा जाता है तो सात सौ और दो नौ सौ, नौ सौ बहत्तर, ठीक है, सात सौ बिरानवे में बेचा तो बेटा एक सौ अस्सी रुपया, ठीक है, नौ सौ बहत्तर सात सौ बिरानवे, यहाँ घटाने में गलती नहीं ना, दो में से दो गया दो, सत्रह में से नौ आठ सत्रह, ठीक है, और यहाँ पर नौ में से एक सौ, ठीक है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा, कैलकुलेशन जो भी हो। अब क्या कहता है, एक समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल आपको इतना रूट थ्री दिया गया है, तो पूछ रहा है तो समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है, रूट थ्री बाई फोर गुने ए स्क्वायर आपका होता है। ये कितना दिया गया है, तो हंड्रेड रूट थ्री दिया गया है, रूट थ्री से रूट थ्री काट दीजिए, ए बराबर बेटा क्या होगा, ये हंड्रेड को तोड़ दीजिए, दस गुने दस में इधर चार आएगा, चार को तोड़ दीजिए दो गुने दो में, तब बाहर निकलेगा क्या, दस गुने दो, यानी कितना आ जाएगा, तो बीस आ जाएगा। दस गुने दो बराबर कितना हो जाएगा, बीस हो जाएगा। यानी कौन सा ऑप्शन होगा, ऑप्शन नंबर ए होगा। दोस्तों को शेयर कीजिए, दोस्तों को शेयर कीजिए, कम बच्चे हैं, सारे बच्चे बेटा लाइक करते रहेंगे, और नए नए जो बच्चे हैं वो बेटा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। सब मिसलिनियस टाइप का प्रॉब्लम है, एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं है जो आपको मिलता जुलता नहीं है, सारे क्वेश्चन बेटा मिलता जुलता दिए गए हैं। ये क्वेश्चन आप लोग बनाओ। क्या कहता है, पी एवं क्यू की आय का अनुपात, बेटा इस अनुपात में ये कमाता है, तो मान लीजिए थ्री एक्स मान लीजिए और बट्टा टू एक्स मान लीजिए, किसका, ये आमदनी है पी और क्यू का। आप खर्च कैसे करता है, तो पी और क्यू का जो खर्च है वो बेटा पाँच एक्स आ बटा पाँच वाई आ बट्टा थ्री वाई मान लीजिए। अब कहता है कि दोनों कितना बचाता है, तो दोनों दो सौ रुपया बचा ही लेता है, यानी थ्री एक्स आ माइनस फाइव वाई जो होगा वो बेटा दो सौ के बराबर हो जाएगा, और नीचे में आपका टू एक्स और माइनस थ्री वाई जो हो जाएगा ये आपके दो सौ के बराबर हो जाएंगे। फटाफट इन दोनों समीकरण को सॉल्व कीजिए। जी सर जल्दी जल्दी सॉल्व कीजिए, इन दोनों समीकरण को सॉल्व कीजिएगा। क्या आंसर आता है आप लोग को आंसर बताना है, मैं नहीं बताऊंगा, सब मैं ही बता दूंगा, तो आप लोग क्या करेंगे। फटाफट फटाफट जल्दी जल्दी बेटा, जल्दी जल्दी बताइए कौन सा आंसर होगा।
अच्छा ये ऑप्शन मैं नहीं बताऊंगा भाई, अब इसको सॉल्व कर लेगा, इसको सॉल्व कर लेगा, कौन सा आंसर होगा आपको बता देना है, जल्दी जल्दी बताइए कौन सा ऑप्शन होगा। अब बेटा इसको गुना भाग कर लो, दो से इसको गुना करो, तीन से इसको गुना करो तो आपका छः आ जाएगा। इधर आपका दो से कीजिएगा चार सौ, दो से दस हुआ, इधर तीन से कीजिएगा पंद्रह में से दस गया, आ, कट गया, लगभग आपको पाँच आएगा। और इधर बेटा कितना आएगा, छः सौ, दो सौ पाँच, चालीस पंचे दो सौ, लगभग आपको कितना आ जाएगा, तो चार तिया बारह सौ के करीब, आठ या बारह सौ कर कैलकुलेट कर लीजिएगा कौन सा ऑप्शन होगा, ठीक है। बारह सौ के करीब हमको लग रहा है कि वही आना चाहिए, ठीक है। मैंने कैलकुलेट नहीं किया है, बहुत सिंपल क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन देखिएगा आपके पास क्या है, धावन सोडा क्रिस्टलीय होता है। तो धावन सोडा बेटा क्या होता है, मैंने कल बताया था। क्रिस्टलीय मतलब क्या, उसमें कितने जल पाए जाते हैं, कितना अमाउंट जल का पाया जाता है। कैल्शियम कार्बोनेट जो आपका दिया गया है उसमें आपको कितने जल पाए जाते हैं, तो टेन मोल आपका एच टू ओ पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा देखिएगा क्या दिया हुआ है, सोडियम दिया हुआ है, वहां गलत टाइप किया हुआ है, यहाँ ट्वेंटी थ्री है और यहाँ इलेवन है। आपसे पूछा गया है सोडियम नाभिक में है, तो नाभिक में बेटा क्या होता है, तो नाभिक में आपके दो चीज होते हैं। नाभिक में क्या होते हैं, जल्दी जल्दी बताइए, नाभिक में क्या होता है, जल्दी जल्दी आंसर दीजिएगा सारे बच्चे। तो नाभिक में बेटा प्रोटॉन पाया जाता है और आपको न्यूट्रॉन पाया जाता है। तो इसमें प्रोटॉन कितना है मेरे भाई, तो प्रोटॉन का संख्या इसमें दिया गया है ग्यारह, ठीक है, और न्यूट्रॉन कितना हो गया इसमें, तो घटा दीजिए, तेईस में से ग्यारह को घटा दीजिएगा, बारह गो न्यूट्रॉन। अब आपको मिलाना है ग्यारह गो इलेक्ट्रॉन, तो इलेक्ट्रॉन नाभिक में नहीं पाया जाता है। प्रोटॉन कितना है, ग्यारह गो, बारह गो नहीं पाया जाएगा, तेईस प्रोटॉन नहीं होगा। कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर डी आपके सही हो जाएंगे, बारह न्यूट्रॉन, एकदम सही जवाब। सारे बच्चे बेटा एकदम सोच समझ के जवाब देंगे। नए नए जो बच्चे हैं वो बेटा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, दोस्तों को शेयर कीजिए, दोस्तों को शेयर कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा देखिएगा, जल्दी जल्दी जवाब दीजिए, हम्म जल्दी जल्दी जवाब दीजिए। क्या कहता है, परम शून्य ताप वह ताप है जिस पर, परम शून्य ताप वह ताप है जिस पर, चार्ज में लगाइए लाइएगा, परम शून्य ताप वह ताप है जिस पर, क्या है, चार ऑप्शन दिया हुआ है। परम शून्य ताप बेटा यानी माइनस दो सौ तिहत्तर kelvin, exact zero degree Celsius, exactly absolute zero, absolute zero, zero degree Celsius, यानी माइनस दो सौ तिहत्तर दशमलव, माइनस दो सौ तिहत्तर दशमलव one five kelvin. This is called परम शून्य ताप। क्या कहता है, परम शून्य ताप है जिस पर, क्या दिया हुआ है, चार ऑप्शन है। पहला ऑप्शन दिया हुआ है अणुओं का गतिज ऊर्जा शून्य हो जाएगा, गैस के अणुओं का चलन बंद हो जाएगा, एक रुद्रभूषण प्रक्रम किसी ऊष्मा का आदान प्रदान नहीं होता है। और चौथा ऑप्शन है एक समतापीय प्रक्रम में ऊष्मा का आदान प्रदान नहीं होगा। कौन सा ऑप्शन होगा? यस सर, समझ में आ रहा है, बिल्कुल आएगा मेरे भाई। कौन सा ऑप्शन होगा? एकदम सही जवाब। काइनेटिक एनर्जी बेटा परम शून्य ताप पर क्या होता है? जीरो हो जाता है। काइनेटिक एनर्जी क्या हो जाता है? तो हमारे काइनेटिक एनर्जी बेटा जीरो हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास क्या दिया हुआ है बेटा, क्वेश्चन समझिएगा। क्या कहता है? वास्तविक गैस। वास्तविक गैस कहने का मतलब बेटा रियल गैस। कौन सा गैस? रियल गैस दिया हुआ है। क्या कहता है? रियल गैस जो आपके होते हैं आदर्श गैस के नियमों का अधिक निकटता से पालन करता है, यानी रियल गैस आपको आइडियल गैस के नियम का पालन करेगा। आइडियल गैस का नियम जो होता है यानी पीवी बराबर एनआरटी जो आपके समीकरण दिए गए हैं इसका बेटा पालन करेगा, बहुत अच्छी तरह से पालन करना शुरू कर देगा। सर क्वेश्चन इंग्लिश में भी करवाओ, बहुत प्रॉब्लम होता है बेटा, जरूर आपको देख रहे हैं सब चीज तो मैं बता ही रहा हूं। रियल गैस है आदर्श गैस तो पीवी बराबर एनआरटी का पालन करेगा। कब करेगा? तो कहता है कि प्रेशर अधिक होगा ताप कम होगा। दूसरा ऑप्शन है प्रेशर कम होगा ताप यानी टेम्परेचर ज़्यादा होगा। प्रेशर अधिक होगा दाब ज़्यादा होगा और ताप भी अधिक होंगे, दाब कम होगा ताप भी कम होगा। कौन सा ऑप्शन होगा? जल्दी जल्दी बताइए, सारे बच्चे बताएंगे बेटा, ऑप्शन जल्दी बताइएगा और सारे बच्चे लाइक करते रहेंगे, लाइक बिल्कुल रुकना नहीं चाहिए। और नए जो भी बच्चे आए वो बेटा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सुपर डुपर सेट देने जा रहा हूं, सुपर डुपर सेट क्वेश्चंस आएगा sir, please find attached file of the attachment file type PDF. हाँ बिल्कुल सब चीज एकदम क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट बेटा किसको? बी को लॉक करो मेरे भाई। हाल फिलहाल में मैंने पढ़ाया है। दाब कम होना चाहिए यानी प्रेशर आपका कम होना चाहिए, टेम्परेचर ज़्यादा होगा तो आइडियल गैस आपको यानी रियल गैस किसमें बदल जाएंगे? इसमें। कब? जब प्रेशर कम और टेम्परेचर को अधिक किया जाएगा तो वास्तविक गैस आदर्श गैस जैसे व्यवहार करना शुरू कर देता है। चलिए नए नए बच्चे जो भी है वो बेटा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। अगला क्वेश्चन है सल्फर डाइऑक्साइड क्लोरीन से अभिक्रिया करके क्या बनाता है? करवा दो मेरे भाई। सल्फर डाइऑक्साइड का क्लोरीन के साथ अभिक्रिया करवाइएगा तो S O two C L two का फॉर्मेशन कर लेगा। कहीं दिखाई दे रहा है तो फटाफट टिक करो, फटाफट टिक कीजिए। मैं आगे बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन को भर भर के लाया हूं, वहां भी पहुंचना है हमें। अभी तक बेटा बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस मैंने किया है, आगे और खूबसूरत क्वेश्चन है। अमोनिया को शुष्क करने के लिए प्रयुक्त होता है। अमोनिया को बेटा शुष्क करना है तो किसका प्रयोग करेंगे? कंसंट्रेटेड सल्फ्यूरिक अम्ल का, कैल्शियम ऑक्साइड का, कैल्शियम हाँ कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का और फास्फोरस दिया हुआ है पी फोर एच टेन का। किसका करेंगे जल्दी जल्दी बताइएगा। बुझा हुआ चूना याद होगा, बुझा हुआ चूना मैंने बताया था कि कैल्शियम कार्बोनेट को बेटा रिएक्शन करवा देते हैं एच टू ओ के साथ, तो ये बुझा हुआ चूना बन जाता है सी ए ओ एच टू, ये बन जाएगा। और इसी का उपयोग अमोनिया को शुष्क करने के लिए किया जाता है, बुझा हुआ चूना। क्वेश्चन पूछता है बुझा हुआ चूना करके भी ऑप्शन देगा तो आप लोग बिल्कुल घबराएंगे नहीं, एकदम सारे बच्चे बेटा जवाब देंगे। एक बात बताइए सारे बच्चे, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? बेटा क्वेश्चन सेलेक्टेड है या नहीं है? सबसे अलग सबसे जुदा ये आपका शारदा का अदा है, तो बिल्कुल सब चीज़ दिखाएंगे, नया क्वेश्चन देखने को नहीं मिलेगा परीक्षा में, ये विश्वास कीजिए हम पर। आप कितना लिख के आते हैं मेरे भाई, ये आप पर निर्भर करता है, लेकिन मेरी पूरी कोशिश होगी कि वही कुछ आए जो मैं पढ़ा के भेजूंगा। लेकिन आपको ये तब समझ में आएगा जब बेटा आप वहाँ से वापस आएंगे, जरूर कहेंगे क्या बोला करते थे सर, जरूर याद कीजिएगा। वैसे जो बच्चे होंगे हमसे इससे पहले कुछ पढ़े हैं उनको ये जानकारी होगा, आप उनसे पूछ सकते हैं। आप लोग नए बच्चे, बिलीव तो कहीं ना कहीं करना होगा मेरे भाई। कॉपर पाइराइट का सूत्र होता है, आपसे पूछा गया है, सब टाइप का क्वेश्चन है, ऐसे ही आपको एग्जाम में क्वेश्चन आएंगे। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, जल्दी जल्दी बढ़ा जाए सारे बच्चे, यस सर समझ में बिल्कुल आना चाहिए। क्या कहता है कॉपर पाइराइट का सूत्र क्या होगा, जल्दी जल्दी आंसर दीजिए मेरे भाई, आप लोग कुछ आंसर दे दीजिए, तब तक मैं थोड़ा रिलैक्स हो लेता हूँ। सर मैं Telegram चैनल मैनेजमेंट, हाँ बिल्कुल Telegram चैनल आगे बढ़ा जाए, आगे बढ़ा जाए। सर बहुत अच्छा लगा क्लास, बिल्कुल लगेगा बेटा, अभी क्या क्लास तो शुरुआत हुआ है, अभी तो शुरुआत हुआ है मेरे भाई, अभी बहुत कुछ बचा हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, हम्म, चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। इंजीनियर सुषमा शर्मा, बेटा जबान पर लगाम लगाओ, क्या बोलते रहती है। चलो आगे बढ़ा जाए, आगे बढ़ा जाए। कॉपर पाइराइट किसका सूत्र है बेटा? तो C U F E S two का सूत्र होता है, कॉपर पाइराइट का सूत्र। अब क्या दिया हुआ है कि आयरन ऑक्साइड का रिएक्शन एल्युमिनियम से करेंगे तो क्या बनेगा बेटा? ये क्या कर रहा है, ये इसको भगा रहा है और इसको भगा रहा है, ये इसको भगा रहा है, विस्थापित कर रहा है, ये इसको विस्थापित कर रहा है, तो क्या होगा मेरे भाई? द्विविस्थापन अभिक्रिया हो जाएगा। क्या हो जाएगा? द्विविस्थापन अभिक्रिया हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास क्या है, अगला क्वेश्चन की ओर मैं मूव करता हूं। बहुत सारे क्वेश्चंस हमारे पास, अच्छे अच्छे क्वेश्चंस का अंबार लगा हुआ है, तो बेटा एक भी क्वेश्चन इसका बिल्कुल छूटना ना चाहिए। शत्रुघ्न सिंह यादव, क्या बात है, ए ऑप्शन is right जवाब सर, बिल्कुल। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। सारे बच्चे बेटा बताएंगे, नए जो भी बच्चे होंगे वो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। बेटा ए दिया हुआ है, बी दिया हुआ है, सी दिया हुआ है, डी दिया हुआ है, और सभी के पीएच का मान आपको दे दिया गया है। ए का पीएच का मान इतना ग्यारह है, बी का मान नौ दशमलव आठ है और सी का मान दिया गया है थ्री पॉइंट एट।
और डी का मान दिया गया है 6.5। ये आपके पीएच के मान दिए गए हैं। अब आपसे पूछा गया है इसमें क्षारीय कौन होगा, तो जिसका पीएच का मान सबसे ज़्यादा होगा, तो ये चारों में पीएच का मान सबसे ज़्यादा किसका है भाई, ए का सबसे ज़्यादा है, तो सबसे ज़्यादा क्षारीय कौन हो जाएगा, ए हो जाएगा। और सबसे ज़्यादा अम्लीय पूछता तो कौन होता, तो वो भी आपको समझ में आ गया होगा, सबसे ज़्यादा अम्लीय कौन होता, तो सी आपका सबसे अधिक अम्लीय होता और सबसे ज़्यादा क्षारीय आपके ए हो गए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास क्या दिया हुआ है, अगला क्वेश्चन बेटा आपके पास क्या है, ध्यान से देखिएगा क्वेश्चन को तो समझ में आएगा। क्वेश्चन बेटा आपके पास क्या कहता है, एम द्रव्यमान का एक पिंड भी वेग से, क्या भी वेग से एक दीवार से टकराता है। ये बेटा दीवार है, एम द्रव्यमान का है, भी वेग से चल रहा है, तो इसका मोमेंटम क्या हो जाएगा, संवेग एम बी हो जाएगा। अब ये गया बेटा यहाँ पर और इससे टकराया और टकरा के वापस आ गया, तो कहता है कि और उसी चाल से वापस आता है, तो मास भी परिवर्तित नहीं होगा। मास कहाँ परिवर्तित होता है, न्यूक्लियर Physics में होता है, तो मास तो वही रहेगा, वेलोसिटी भी सेम हो गया। तो ये जा किधर रहा था, तो एम भी बेटा इधर जा रहा था, आ इधर जो वापस आएगा तो किससे आएगा, तो एम भी से वापस आएगा। यानी कहने का मतलब जो हो जाएगा वो किसके बराबर हो जाएगा, तो प्लस वाला M V minus M V के बराबर हो जाएगा। नो डाउट संवेग में केवल दिशा बदल जाएंगे, संवेग के मान में कोई परिवर्तन होगा, मास भी वही वेलोसिटी भी वही, फर्क इतना कि ये इधर से इधर जा रहा था और आने वक्त वो उधर से इधर आने लगेगा, बस इतना ही होगा और कोई परिवर्तन नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा आपके पास क्या है, देखिएगा, एक वस्तु क्या कहता है, एक वस्तु का द्रव्यमान पृथ्वी पर एम दिया हुआ है, तो चंद्रमा पर उसका द्रव्यमान कितना होगा, जल्दी बताइएगा, जल्दी बताइएगा कौन सा ऑप्शन होगा। पहला दिया हुआ है one by six M G दिया हुआ है चंद्रमा पर द्रव्यमान, उसके बाद दिया हुआ है six M, one by six M और यहाँ शून्य दिया हुआ है। कौन सा ऑप्शन होगा, सारे बच्चे बताएंगे बेटा, सारे बच्चे बताएंगे, सारे बच्चे नए जो भी बच्चे हैं वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। सारे बेटा अजूबा अनोखा और बेहतरीन क्वेश्चन का संगम है, वही क्वेश्चंस है जो परीक्षा में बार बार पूछे जाते हैं और आपको इस क्वेश्चन से वंचित रखा जाता है। मैंने देखा है सब जगह उठा के अविनाश कुमार इंग्लिश में नहीं है सर, इंग्लिश में बेटा समझा देता हूँ, बहुत सारे सेट हमारे इंग्लिश में हैं, उसको आप देख सकते हैं। नए जो भी बच्चे हैं, आहा क्या बात है, सी ऑप्शन होगा बेटा, क्या होगा, अरे पृथ्वी का एक बटा छः गुना होगा, तो द्रव्यमान यहाँ साठ किलो का आदमी है तो ऊपर जाता है चंद्रमा पर तो क्या हो जाता है, एक बाई छः गुने अर्थ पर, यानी पृथ्वी पर साठ है तो चंद्रमा पर उस आदमी का द्रव्यमान कितना हो जाएगा, एक बटा छः गुने साठ, यानी कितना बेटा दस किलो का आदमी हो जाएगा, दस किलो हो जाएगा आदमी, यानी दस किलो क्या हो जाएगा। आहा क्या बात है भाई, एक मिनट रुक जाओ, एक मिनट रुक जाओ। एक वस्तु का द्रव्यमान पृथ्वी पर एम है, तो पूछ रहा था पृथ्वी पर एम है तो चंद्रमा पर इसका भार कितना होगा। अच्छा भार, हाँ घबराइएगा नहीं, वो बेटा वो हो जाता है, हो गया, आया या नहीं आया जल्दी बताओ भाई, बता दो जल्दी। आ गया होगा मेरे ख्याल से, आ गया होगा, आ गया, वीडियो रुका, शुरू हुआ या नहीं हुआ सो बताओ ना, रिपोर्ट करो भाई, reporting please, please reporting please. आ गया, आ गया, मैंने देख लिया, आ गया, चलिए आ गया, हाँ चलिए, यस सर हो गया, मैंने बोला था ना रिपोर्टिंग प्लीज, जल्दी रिपोर्ट कीजिएगा, दोस्तों को बुलाइए। निम्नलिखित भौतिक राशियों में से कौन सी दूसरों से भिन्न है? यानी चार राशि दिया गया है, कहता है तीन गो एक जैसा है और एगो सबसे अलग है। तो आपके पास, हाँ आपके पास क्या दिया हुआ है? विस्थापन है बेटा, वेग है और बल है, ये तीनों में जरूरत होता है। विस्थापन आपका एस होता है, वेग आपके क्या होते हैं तो विस्थापन बटा समय होता है, और बल क्या होता है तो बेटा मास गुने, मास गुने क्या होता है एक्सेलरेशन, एक्सेलरेशन को लिखो भी, यानी विस्थापन आ बटा टी स्क्वायर। तो ये तीनों में देखिएगा, इसमें भी विस्थापन है, इसमें भी विस्थापन है और इसमें भी विस्थापन है, लेकिन काइनेटिक एनर्जी आपका क्या हो जाएगा, हाफ एम we square हो जाएगा मेरे भाई। तो सबसे अलग आपका कौन हो जाएगा, तो सबसे अलग ये हो जाएगा। सारे बच्चे बेटा दोस्तों को शेयर कीजिए, सब इधर उधर मैच देखने भाग गया होगा, जल्दी जल्दी बुलाओ उसको, अभी बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मुझे करने हैं, बहुत जबरदस्त जबरदस्त क्वेश्चन लास्ट में करवाता हूं। बिल्कुल गलत बात है। क्या कहता है, दो वस्तुओं, दो वस्तुओं के बीच गुरुत्वाकर्षण बल इस पर निर्भर नहीं करता है। तो दो वस्तुओं के बीच बेटा गुरुत्वाकर्षण बल जो लगता है वो क्या होता है, तो G M one M two आ बटा आर स्क्वायर होता है। अब इसको बेटा तोड़ दो, इसको क्या करो तोड़ दो, यानी आपका एफ जी जो हो गया वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल जी के हो गया, यानी जी पर निर्भर करता है, गुरुत्वाकर्षण स्थिरांक पर निर्भर करता है। Six point six seven into ten to the power minus eleven newton metre square पर के जी स्क्वायर होता है, ये याद रख लीजिएगा, ठीक है। और दूसरा क्या कहता है कि एफ जी जो होता है वो बेटा आपको किस पर डिपेंड करता है, मास ऑफ अर्थ गुने मास ऑफ बॉडी, इस पर डिपेंड करता है। अर्थ का मास कितना होगा तो प्रोडक्ट पर डिपेंड किया, उनके द्रव्यमान के गुणनफल पर। मास ऑफ अर्थ कितना होता है, छः गुने दस पे पावर चौबीस के जी होता है। दोस्तों को शेयर कीजिए, जल्दी जल्दी शेयर कीजिए। अब बेटा तीसरा आपका क्या दिया हुआ है, तो एफ जी जो होते हैं वो आपको डायरेक्टली प्रोपोर्शनल वन बटा आर स्क्वायर। तो आर स्क्वायर पृथ्वी का रेडियस कितना होता है, तो चौंसठ सौ किलोमीटर होता है, पृथ्वी का त्रिज्या इतना होता है। कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, तो आपके सी ऑप्शन हो जाएगा। जोड़ पर डिपेंड नहीं करता है, जोड़ पर डिपेंड नहीं करता है। समझ में आया कि नहीं आया, समझ में आ रहा है कि नहीं? एक बार सारे बच्चे बताएंगे बेटा, सभी बच्चे एक बार बताइएगा जोर शोर से, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। बेटा एक एक चीज बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस का अंबार लगा रहा हूं आपके बीच और सब चीज तोड़ तोड़ के दिखा रहा हूं, तो समझ में जरूर आना चाहिए। सर हम आपका मैच देखते हैं, क्या बात है बम बम, मेरा मैच देखोगे बेटा बहुत ऊपर जाओगे। जरूरी भी है, आपके लिए भी जरूरी है, हमारे लिए भी जरूरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, जब नमक को बर्फ के साथ उचित रूप से मिश्रित किया जाता है, यानी बर्फ में बेटा नमक को मिला दिया जाता है तो उसका मेल्टिंग पॉइंट में क्या प्रभाव पड़ता है, उसके गलनांक बिंदु बढ़ जाएंगे, घट जाएंगे या कोई परिवर्तन नहीं होगा, बढ़ेगा घटेगा, तो क्या कहता है, कम हो जाता है, अधिक हो जाता है, अपरिवर्तित रहता है, अनंत हो जाता है। जल्दी बताइएगा, बर्फ में नमक को मिलाने पर क्या हो जाएगा, जल्दी जल्दी बताएंगे, जल्दी जल्दी बताएंगे। सर आप बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, जल्दी जल्दी बताइएगा, जल्दी जल्दी बताइएगा कौन सा ऑप्शन होगा। मैं आपके ऑप्शन का इंतजार कर रहा हूं, ऑप्शन आपका क्या आता है मैं आपका देख लूं कि ऑप्शन आप लोग क्या जवाब देते हैं। जल्दी जल्दी बताएंगे, सारे बच्चे बताएंगे बेटा, सभी बच्चे बताएंगे। हाँ सर मेरा नेट खत्म हो गया, नहीं नहीं बस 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 बस, नहीं रिचार्ज अभी बेटा बहुत जल्दी अब ख़त्म हो जाएगा, आपको घबराना नहीं है, बहुत जल्दी मैं ख़त्म करने वाला हूँ। नए बच्चे जो भी हैं वो बेटा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बिल्कुल बहुत कम बच्चे चैनल को सब्सक्राइब किए हैं, मैं देख पा रहा हूँ कि बहुत कम बच्चे हैं जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब किया है। सारे बच्चे बेटा लाइक कर देंगे तो बेटा कम हो जाएगा, क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा भाई। नमक डालिएगा पिघलना शुरू कर देगा ये भाई, कहाँ हो, क्या कहता है, बर्फ का पानी में बदलना, बर्फ को बेटा पानी में बदलते हैं तो ये कौन सा परिवर्तन होता है, बर्फ का पानी में बदलना, रासायनिक परिवर्तन, परमाणु परिवर्तन, भौतिक परिवर्तन, विद्युत परिवर्तन, कौन सा परिवर्तन होगा, कौन सा चेंजेज होगा, जल्दी जल्दी बताइएगा। बहुत जल्दी बेटा खत्म कर दूंगा, ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं है आपका, दो चार क्वेश्चंस और है, दो चार पांच क्वेश्चंस हमारे पास और हैं, फटाफट, उससे ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं है, मैंने कम ही आपको लेके आया था क्वेश्चंस बिल्कुल, लेकिन जो भी क्वेश्चन थे बेटा बहुत important, very very important question था, कम क्वेश्चन नहीं करवाया हूँ, लगभग 80 प्लस क्वेश्चन मैंने करवा दिया आपको, पता नहीं चला क्योंकि मैं शुरू में मैच का लहर था इसलिए मैं ही बताते चल गया, आपसे कन्वर्सेशन में कम टाइम लैप्स हुआ है आज, ठीक है। जल्दी जल्दी बताइएगा क्या हो जाएगा भाई, बर्फ का पानी में बदलना भौतिक परिवर्तन होगा भाई, मिला क्या, पानी है ना, पानी है जमल था तो बर्फ था, नया कुछ मिलता तो रासायनिक होता, नया कुछ मिलता तो रासायनिक होता। चलिए भौतिक परिवर्तन को टिक कीजिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा आपके पास क्या दिया हुआ है, परम ताप शून्य किसके बराबर होता है। मैंने अभी ये क्वेश्चन करवाया था परम साप, परम ताप शून्य का, जल्दी ये बताइएगा, परम साप ताप शून्य। हाँ यस सर, आप बहुत अच्छे पढ़ाते हैं बेटा, एकदम पढ़िए, एकदम एक एक चीज तोड़ मरोड़ के आपके सामने रख दूंगा, निचोड़ के, बिल्कुल निचोड़ निचोड़ के रखा जाएगा। आ, क्या बात है क्रेजी रीना, हम्म, चलिए आगे बढ़ा जाए, आगे बढ़ा जाए, आगे बढ़ा जाए, वर्मा कौन से टाइटल, आगे बढ़ा जाए, आगे बढ़िए भाई, जल्दी जल्दी आगे बढ़िए। जी सर, नए नए जो बच्चे हैं वो बेटा चैनल को, और सारे बच्चे बेटा लाइक करते रहेंगे, सभी बच्चे लाइक करते रहेंगे। नए नए जो बच्चे हैं वो बेटा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। फटाफट आगे बढ़ता हूं, और जो बीट कर रहे हैं और शेयर जरूर कीजिएगा, जाने के बाद बेटा शेयर जरूर कीजिएगा, ये मैं बार बार कहता हूं, बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर है। यानी मैंने बताया था परम शून्य ताप यानी जीरो डिग्री सेल्सियस, और जीरो डिग्री सेल्सियस यानी दो सौ तिहत्तर दशमलव एक पाँच केल्विन, किस में, माइनस में आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, आ, सर क्या अब थोड़ा फास्ट कर देंगे प्लीज? बिल्कुल बिल्कुल, अब खत्म करने वाला हूं, अंश बिल्कुल खत्म होने वाला है भाई, बिल्कुल खत्म होने वाला है। अब बहुत कम क्वेश्चंस होंगे, एक दो क्वेश्चंस होंगे। प्रतिध्वनि सुनाई देगी यदि एक दीवार के मूल ध्वनि परावर्तित होकर। अब बेटा क्या कहता है, अब बड़ा गौर से सुनो, कहता है बेटा ये दीवार है, मान लो ये दीवार है, क्या दिया हुआ है, दीवार है। अब कहता है कि यहाँ आप बोलते हैं, यहाँ कोई बच्चा खड़ा है और यहाँ से ही बोलता है, यहाँ से ये बच्चा बोलता है, तो ये बोला यहाँ से गया और यहाँ से जाने के बाद आवाज़ जो आएगा वो कितना समय में आवाज़ यहाँ आएगा। जैसे आप किसी रूम में जाते हैं, नए आपका घर बनता है, तो एक बार बोलिएगा हेलो, तो hello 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 echo की तरह सुनाई देता है। तो ये बच्चा बेटा यहाँ से बोलेगा तो बोलने के बाद इसका आवाज़ तुरंत इसको सुनाई देगा, तो कब इसका प्रतिध्वनि सुनाई देगा, अपना ही आवाज तुरंत उसी को सुनाई दे, तुरंत रिफ्लेक्ट होके जाके टकराने के बाद तो वो कितना समय के बाद आएगा वही पूछा गया। प्रतिध्वनि सुनाई देगी यदि एक दीवार से मूल ध्वनि परावर्तित होकर कितने समय में, यानी इतने समय, यानी क्या, कितने समय पश्चात हमारे कानों तक पहुंचेगी, यानी कितना समय बाद अगर वो हमारे कान तक आएगा तो वो प्रतिध्वनि आपको सुनाई देगा। ध्वनि का टकराने के बाद जो मेरे पास ध्वनि आता है उसी को प्रतिध्वनि कहा जाता है। रिफ्लेक्टेड साउंड, रिफ्लेक्टेड साउंड, गाया टकराया और टकरा के मेरे पास आया तो वहां आने में समय कितना लगेगा वही समय पूछा गया है। बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है। क्या कितना है बेटा, दस सेकेंड दिया हुआ है और पाँच सेकेंड दिया हुआ है, एक सेकेंड दिया हुआ है, जीरो पॉइंट वन सेकेंड दिया हुआ है। कौन सा ऑप्शन होगा? देखिए मैंने सर PDF अपलोड कीजिएगा, हंड्रेड परसेंट करता हूं बेटा, हंड्रेड परसेंट टोटल PDF मैं अपलोड करता हूं, एक भी PDF आपको छोड़ा नहीं जाता। Avinash Kumar sir please sir English में पढ़ाया करवाइए आ, ना प्लीज। अच्छा बिल्कुल मैं तोड़ ताड़ के तो समझा ही देता हूँ मेरे भाई, पेज पर जगह ना रहे इसलिए जगह नहीं बच पाता है ना बोर्ड पे, और बहुत बड़ा होता रोबोट की तरह पढ़ाते तो बहुत बड़ा स्क्रीन होता तो कोई दिक्कत नहीं था, सब भाषा में लाते क्वेश्चन को। वैसे मैं आपको इंग्लिश में इसको डाल दूंगा, इंग्लिश में PDF आप लोग को मैं डालूंगा ज़रूर, बहुत सारे बच्चे कह रहे हैं तो मैं ज़रूर सुनूंगा आप लोग की बात, बिल्कुल आपको सुना जाएगा। नए जो भी बच्चे हैं वो बेटा चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। बहुत सारे बच्चे ऐसे नए हैं मैं देख पा रहा हूं जिन्होंने ना लाइक किया है और न ही सब्सक्राइब किया है, तो उनसे अनुरोध है कि बेटा जल्दी जल्दी आप लोग लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा।
तो बेटा डी ऑप्शन सही होगा। सारे बच्चे गलती की ओर जा रहे थे, एक भी बच्चा हमारे डी पर नहीं जा रहे थे। आज बेटा घंटी बजा था, सर आज लॉकडाउन डे है। नहीं बेटा, आज घंटी बजा था, 24 को लॉकडाउन लगा था। सर टाइम टेबल बता दीजिएगा। सुबह सात बजे मेरे भाई मैं केमिस्ट्री का क्लास लेके आता हूँ, साढ़े ग्यारह बजे गणित का क्लास लाता हूँ और शाम सात बजे मेरे भाई आपको जो क्लास लाया जाता है वो physics का लाया जाता है। पर डे ये तीन क्लास दिया जाता है और सारे के पीडीएफ, नोट्स, टेस्ट, पैरामेडिकल का भी सेकेंड बैच में फ्री ऑफ कॉस्ट फिर स्टार्ट करने जा रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद आपका डी फार्मा का भी स्टार्ट करने जा रहा हूँ, बायोलॉजी भी आपका बहुत जल्दी स्टार्ट हो रहा है और टेस्ट, ये सारे सुविधाएं आपको Sharda Classes बिल्कुल फ्री में प्रोवाइड कर रहा है, एक पैसा चार्ज आपसे नहीं ले रहा है। और रैंकर्स बैच बेटा प्रोवाइड करता है Sharda Classes, हमेशा रैंकर्स बैच यहाँ से निकला है, तो आप भी तैयार रहिए। देखिएगा कितना सुंदर क्वेश्चन है, नहीं देखे होंगे आप उठा के देख लीजिएगा क्वेश्चन क्या कहता है, ध्वनि का वेग। हाँ, लेकिन परीक्षा वाला सेट में देखिएगा तो जरूर पूछा गया होगा भाई, जरूर पूछा गया है। सारे क्वेश्चन रिपीटेड क्वेश्चन लाया हूं जो परीक्षा में आता है। ध्वनि का वेग इस तापमान पर अपने 27 डिग्री सेल्सियस पर वेग से मान का दुगुना हो जाएगा। क्या कहता है, ध्वनि का वेग किस तापमान पर अपने, यानी कहने का मतलब यह है कि बेटा 27 डिग्री सेल्सियस पर, 27 डिग्री सेल्सियस पर किसी ध्वनि का, साउंड का जो वेग है वो मान लेता हूं कि एक्स मीटर पर सेकेंड है। तो आपसे पूछा गया है कि कितने डिग्री सेल्सियस पर, कितने डिग्री सेल्सियस पर, इस बॉक्स को भरना है, क्वेश्चन पहले समझिएगा। आपसे पूछा जा रहा है कि कितने डिग्री सेल्सियस पर आपको जो साउंड का वेग होगा वो एक्स से टू एक्स मीटर पर सेकेंड हो जाएगा। यानी 27 डिग्री सेल्सियस पर, मान लेता हूं कि 27 डिग्री सेल्सियस पर ध्वनि का वेग, जो आपका नॉर्मल टेम्परेचर घर का होता है वो 332 है, मान लेता हूं। एयर में आपका कितना दिया हुआ है हवा में, तो 332 मीटर पर सेकेंड है। अब आपसे पूछा गया है बेटा जितना ज़्यादा गर्म कीजिएगा किसी भी चीज़ को तो एयर के मॉलिक्यूल्स, बिल्कुल 100% झारखंड के जो भी बच्चे हैं बेटा, अभी तो आप ही लोग का एकदम चल रहा था भाई, कहाँ गया भाई, अभी एक बच्चे थे आ, मैंने देखा था। हाँ बिल्कुल अंकित, किताबें पढ़ो ताकि लोगों को, हाँ चलिए आगे बढ़ा जाए। हाँ बेटा एकदम सही जवाब था। तो जय नए जो भी बच्चे हैं बेटा, सारे जो ऊपर थंबल लगाया गया है सारे चीज़ पढ़ाए जाते हैं। टेस्ट कब होगा? जस्ट होली के बाद पवन, जस्ट होली के बाद। Be ready for test, be ready for test. एकदम आप लोग सतर्क रहेंगे, रेडी रहेंगे टेस्ट के लिए। मुझे डाटा दीजिएगा, मुझे डाटा दीजिएगा आपकी कनेक्टिविटी। हम्म आपकी कनेक्टिविटी मुझे ज़रूरी है तो ज़रूर मुझे डाटा देंगे। सारे बच्चे बेटा चैनल को लाइक करेंगे और नए नए जो बच्चे हैं वो बेटा चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे। आ, तो बेटा आपको हाँ ये बता रहा था, समझिए पहले क्वेश्चन को समझिए, बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है। तो 27 डिग्री सेल्सियस आपका रूम का तापमान है, तो ध्वनि का वेग आपको एक्स मान लिए, तो मैंने मान लिया 332 है। अब कहता है कि कितना डिग्री टेम्परेचर पर, यहाँ पर क्या टेम्परेचर आप डालिएगा ताकि उसी ध्वनि का वेग दुगुना हो जाएगा, यानी ये दुगुना हो गया तो बेटा छह मीटर पर सेकेंड हो जाएगा। कितना डिग्री पर, वही टेम्परेचर आपको पूछा गया है। जल्दी जल्दी बताइए, 927, 408, चौवन और 300 कितना पर आ जाएगा भाई? अंत भला तो सब भला, अंत भला तो सब भला, यानी 927 डिग्री सेल्सियस पर ऐसी कहानी आ जाएगी मेरे भाई। नो डाउट, बिल्कुल यहाँ तक मेरे ख्याल से हमारे किसी भी बच्चे को कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए था। तो बेटा चलिए मैं आपके बीच आ चुका हूं। अब बेटा बताइए, कोई भी बच्चे जिसे ये लगता हो क्या मज़ा आया या नहीं आया, एक भी क्वेश्चन कहीं कुछ प्रॉब्लम हो तो बेटा जल्दी जल्दी बताइएगा। नए नए जो बच्चे हैं, आ, यश मिश्रा, हाँ धन्यवाद से बेटा ज्वाइन कीजिए। मैं बार बार ऊपर जो लगाया हूँ आप ही लोग के लिए, तो आपका एग्जाम बहुत जल्दी है, बहुत नज़दीक है। सर मेरा चैट पढ़िए, बिल्कुल राजकिशोर बेटा आप जिसको जो समस्या है अब जल्दी जल्दी अपने समस्या को बताइए, फिर मैं आगे देखता हूँ कि क्या है। हाँ चलिए भाई क्या बात है, हाँ बिल्कुल बिल्कुल अरीना रोय स्टार्ट कीजिए बेटा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और स्टार्ट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, स्टार्ट कीजिए। अंजलि कुमारी स्टार्ट कीजिए। जो बच्चे हैं बेटा जिसी को कोई समस्या है नहीं है, सारे बच्चे बताएंगे। हाँ सर टेस्ट कितने क्वेश्चंस का होगा वो मैं सब बताऊंगा आपको, एक एक करके बताऊंगा। लेक्चर मैं ख़त्म कर चुका हूँ तो आपको बताना है। अब बेटा मैं टाइम टेबल बता देता हूँ आपको। सुबह सात बजे, यानी ये जो क्लास आपको प्रोवाइड होगा केमिस्ट्री का, ये सात बजे सुबह में दिया जाता है। सात ए एम में आपको केमिस्ट्री का क्लास प्रोवाइड किया जाता है। साढ़े ग्यारह बजे, साढ़े ग्यारह बजे बेटा आपको किसका क्लास, तो Math का क्लास होता है। और शाम सात बजे जो है, शाम सात बजे मेरे भाई आपको किसका क्लास प्रोवाइड किया जाता है, तो शाम सात बजे में आपका physics का क्लास प्रोवाइड किया जाता है। और इसी क्लास के बीच में, इसी क्लास के बीच में बेटा आपको क्या प्रोवाइड किया जाएगा, इसी क्लास के बीच में टाइम तीन ही रहेगा। अब बहुत जल्दी आपका कमिंग सून लिखा हुआ है, बहुत जल्दी बायोलॉजी के क्लास आपको प्रोवाइड किए जाएंगे।
तो आपको कहीं किसी चीज़ के लिए आश्रित नहीं होना है, कहीं भटकना नहीं है, किसी का कुछ सुनना नहीं है, सोचना समझना नहीं है। कहीं ना कहीं मेरे भाई आपको विश्वास करना होगा। और Sharda Classes बेटा हमेशा रैंकर्स बैच दिया है, रैंकर्स बैच का रिकॉर्ड हमेशा रखे हैं, क्योंकि मेहनत भी रैंकर्स की तरह कहते हैं। बेटा जितना मैं सुबह से शाम तक केवल बोल जाता हूं, केवल मेरे आवाज़ को सुन लीजिएगा तो रात भर आपको नींद नहीं आएगा, लगेगा कान में बोल रहे हैं सर। पंद्रह से सोलह घंटा पढ़ाता हूँ, पंद्रह से सोलह घंटा ये लगातार सुबह साढ़े पाँच छः बजे स्टार्ट करता हूँ। तो अभी आप लोग को लगता होगा कि सर अभी के बाद रिलैक्स हो गए, ऐसी कोई बात नहीं है। एक बैच मेरा अभी है बेटा सब्सक्रिप्शन बेस्ड, जो मैं ऑनलाइन पढ़ाऊँगा, और एक बैच अभी हमारे बहुत सारे बच्चे पढ़ रहे होंगे, तो यहाँ से उतरने के बाद पहले उसका डाउट देखूंगा, क्या सब प्रैक्टिस किए हैं, क्या सब पढ़े हैं, तो उसके बाद मैं आगे बढ़ूंगा। बिल्कुल अरीना रोय बेटा स्टार्ट कीजिए सर, झारखंड polytechnic अवधेश, बिल्कुल यार ऊपर लिखा हुआ है आप लोग का बहुत जल्दी एग्जाम है भाई, मैं बार बार कह रहा हूँ। कट्टर आप लोग भी बताइए, आप लोग भी बताइए जो परमानेंट हमारे बच्चे हैं, बताइए भाई। अब यहाँ पर बेटा, यहाँ पर भी हमारा रैंकर्स बैच में आप लोग का टारगेट यही है कि वन से टेन रैंक हम लोग को आना चाहिए। अपने स्टेट में, राज्य में आपको एक से दस रैंक लाना है। और बहुत जल्दी बेटा मैं आपको और भी कुछ गिफ्ट देने जा रहा हूँ कि मैं बेटा polytechnic का बैच, polytechnic कहते हैं, पारा मेडिकल का बैच आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, वो भी बहुत जल्दी इंट्रोड्यूस करने वाला हूँ। पारा मेडिकल का बैच, पारा मेडिकल का बैच। और एक चीज़ मैं और बता दूं, हम अपने सभी बच्चों को बता दूं कि बेटा मैंने आप लोग को एक वचन दिया था कि होली से पहले एक सेट मैं बायोलॉजी का करवाऊंगा, तो बेटा हो सकता है तो कल आपको बायोलॉजी वाले जो भी बच्चे होंगे, बहुत सारे बच्चे होंगे, तो वो जान लीजिएगा कि कल हो सकता है तो एक क्लास बायोलॉजी का आपको मैं लूँ, तो बिल्कुल रेडी रहिएगा। पहला क्लास बेटा बहुत धमाकेदार होगा, याद रखिएगा। पीसीएम के बाद बी का भी गुरु आप बना दिए हैं हमें, तो बेटा इस पर भी ट्रस्ट करना होगा। तो हो सकता है पारा मेडिकल और डी फार्मा का बैच मैं लाने जा रहा हूं बहुत जल्दी, आपका एकदम होली के बाद ये भी लॉन्च हो जाएगा, पहला सप्ताह में ही लॉन्च हो जाएगा। पिछले साल पढ़ाया है, एक बैच आपको चल रहा है, दूसरा batch free of cost. Test बहुत जल्दी मैं ऑर्गेनाइज कर रहा हूं, टेस्ट आपका बहुत जल्दी ऑर्गेनाइज होगा, सारे चैप्टर के नोट्स आपके पास बहुत जल्दी पहुंच जाएंगे और सारे का PDF मैं भेज ही चुका हूं, पुराने से नए, यानी लगभग बेटा यूट्यूब पर आपको साढ़े चार सौ प्लस लेक्चर, साढ़े चार सौ प्लस लेक्चर मैं पढ़ा चुका हूं। चैप्टर वाइज सभी चीज़ को, physics chemistry math chapter wise पूरा Theory पढ़ा चुका हूं। चालीस साल का पूछा गया क्वेश्चन, पाँच छः स्टेट का चालीस साल का पूछा गया क्वेश्चन पूरा आपको करवा चुका हूं। तो ये सब फैसिलिटी आपको Sharda Classes ऑलरेडी प्रोवाइड करवा चुका है, आगे भी ये कंटिन्यू दिया जाएगा। आप लोग को बिलीव करना होगा। और ये कहानी बेटा तब तक चलता रहेगा जब तक आपका परीक्षा नहीं हो जाता है। बीच मजेदार में मैं नहीं छोड़ूंगा।
आपका एग्जामिनेशन किसी भी राज्य का जब कभी भी एग्जामिनेशन होगा, अंतिम डेट तक मैं आपको क्लास देते रहूंगा। जब तक मुसाफिर मंजिल तक नहीं पहुंच जाते हैं तब तक मुसाफिर का साथ मैं नहीं छोड़ूंगा। यह आपको विश्वास, बहुत सारे बच्चे के दिमाग में आते हैं, टीचर भी बरगला देते हैं, अरे पैसा नहीं दिए हो। बेटा निस्वार्थ भाव से किया गया सेवा को सेवा कहा जाता है, उसे क्या कहा जाता है? काम नहीं कहा जाता है। और जो सेवा होता है उसमें लोग थकता नहीं है। इसीलिए तो मैं न थकता हूँ, न थमता हूँ, न ठहरता हूँ, बिल्कुल चलते रहता हूँ। ठीक है, तो सेवा निस्वार्थ भाव से कीजिएगा तो उसका परिणाम बेटा ऊपर वाले देता है। और ऊपर वाला जब भी देता, देता छप्पर फाड़ के, याद रखेगा, हमेशा छप्पर फाड़ के देता है, नीचे वाले से उम्मीद नहीं कर सकते हैं। तो निस्वार्थ भाव से किया गया सेवा का परिणाम ऊपर वाले देता है, और वो जब भी देगा छप्पर फाड़ के देगा। तो मुझे क्या धन मिलेगा? नहीं, छप्पर फाड़ के देगा तो आपको फायदा होगा कि ऊपर वाले मेरे परिणाम देंगे। कब? रिजल्ट के रूप में देंगे, जब हमारे बच्चे वन टू टेन में आएंगे। और टेन में आएगा कौन? आप आइएगा, खुशी चार गुना मुझे होगा। याद आया? चलिए आगे बताइए। बिल्कुल सही बात है। आगे और किसी को कोई दिक्कत है? सर स्टार्ट कीजिए। अब क्या करें, अब तो खत्म कर दिए हैं, खत्म करके ही तो आपका सुन रहा हूं। आ, खत्म कर दिए हैं बेटा एकदम आप लोग। अब किसी को कोई दिक्कत? हाँ, शुभम भारद्वाज, नए बच्चे दिखाई दे रहे हैं, नए जो भी बच्चे हैं। आ, सर आपका नाम क्या है? तो मेरा नाम बेटा कोई बता दो, बहुत सारे बच्चे हमारे होंगे। Welcome to the Sharda classes को लाइक करो, सारे स्टूडेंट Sharda Classes को लाइक करो। देखिए हमारे पुराने शेर सब बिल्कुल दहाड़ने वाले हैं, आप लोग भी आइए, इसमें शामिल होइए। क्या लिखा हुआ है? अनुराग, अनुराग साहू नए बच्चे हैं, नए जो भी बच्चे हो बेटा, पिंटू यादव, नए नए बच्चे, मैं उनसे ये निवेदन करता हूँ बेटा Sharda Classes का कोई भी लेक्चर खोल लीजिए, कोई भी लेक्चर खोल लीजिए, पाँच मिनट Sharda Classes को समय दीजिए। अगर आपको अच्छा लगेगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नहीं अच्छा लगेगा तो बेटा आपके हाथ में है, सीधा बैक हट जाइएगा वहाँ से। चलिए, कोई दिक्कत किसी को? Good night to all of you. Sir UP में एग्जाम कब होगा? ये तो बेटा वक्त बताएगा, मेरे हाथ की बात नहीं है, इसीलिए तो हम आपके शिष्य हैं सर। क्या बात है, कट्टर आजाद, कट्टर शिष्य है हमारा। बहुत सारे हमारे ऐसे बच्चे हैं जो सीधा कहते हैं, बिरा कुमारी श्रेयांशु सर प्लीज बायोलॉजी का क्लास लीजिए प्लीज। मैंने बता दिया श्रेयांशु, मैंने बताया है कि होली से पहले मैंने घोषणा किया था कि बायोलॉजी का एक ना एक क्लास जरूर लूंगा। तो होली बेटा किस दिन है? सोमवार को है, तो याद रखिएगा दो दिन समय हमारे पास बचा हुआ है और ये दो दिन में आपका एक क्लास जरूर बायोलॉजी का आएगा, नो डाउट कि नहीं आएगा। मैंने जो वचन दे दिया, मुंह से निकला हुआ बेटा, जबान से निकला हुआ क्या जबान से निकला हुआ शब्द और धनुष से निकला हुआ तीर कभी वापस नहीं होता है। तो ये मैं बहुत भली भांति जानता हूँ। शिक्षित लोग कुछ बोलते हैं तो सोच समझ के बोलना चाहिए तो आएगा। सर का नाम वीरसेन कुमार है, क्या बात है, कट्टर आजाद बता दिए। सर एक क्वेश्चन है, अनुराधम अनुराग साहू बोलिए भाई, गेम ओवर। जो एक क्वेश्चन है पूछ लीजिए जी। Pintu Kumar very very nice classes sir. आगे बताइए, और किसी को कोई दिक्कत, हमसे कुछ जानना है बताए ना सर, अपना नाम बता तो दिया, अभी तो बोला वीरसेन कुमार कट्टर आजाद हमारे एकदम कट्टर स्टूडेंट है, बिल्कुल बता दिया। सब चीज़ याद रखते हैं बच्चे हमारे, आप भी याद रखिए भाई। ईश्वर सर नए सारे बेटा ये सारी सुविधाएं, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ तो मैंने भूल ही गया, ये सारी सुविधाएं आपको बिल्कुल फ्री में दिया गया है। ये सारा का सारा सुविधा आपको बिल्कुल फ्री में प्रोवाइड किया गया है, नो डाउट, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। इसके कोई भी चार्ज आपको नहीं लगेंगे, इसके कोई भी चार्ज नहीं लगेंगे। तो चलिए मेरे भाई, अब बाय बाय टाटा चलते हैं, फिर कल मिलेंगे नए जोश, नई उम्मीद, नए भरोसा के साथ, नया टॉपिक को लेकर सुबह सात बजे। क्या बजे? सात बजे बिल्कुल रेडी रहना है, सुबह सात बजे। हम्म।